अथ चेत्त्वमिमं धर्म्यं संग्रामं न करिष्यसि ततः स्वधर्मं कीर्तिं च हित्वा पापमवाप्स्यसि।
Hey guys, welcome to India's largest and the most impactful live and entertaining platform that is Physics Wallah. तो मेरे प्यारे छोटे भाइयों और बहनों, अगर आप अपने प्यारे प्यारे सुनील भैया को देख पा रहे हैं एंड सुन पा रहे हैं तो चैट बॉक्स में एक बार जरूर से आप नारा लगा दीजिए। क्या सुनील भैया, क्या नारा लगाना है? नारा लगाना है भारत माता की जय। भारत माता की जय का जयकारा, ये नारा लगा देंगे मेरे प्यारे छोटे भाई बहन अगर वो अपने प्यारे प्यारे सुनील भैया को देख पा रहे हैं और सुन पा रहे हैं। Good evening, good evening, good evening. दिल से स्वागत है आप लोगों का इंडिया के सबसे बड़े और सबसे बेहतरीन से प्लेटफॉर्म पर जिसका नाम है फिजिक्स वाला। मैं हूं आपका दोस्त, आपका मेंटर, आपका बड़ा भाई सुनील भैया। क्या बात है, भारत माता की जय, ये नारा देखकर इतना प्यारा प्यारा सा फील होता है, इतना अच्छा अच्छा फील होता है। क्या बात है, क्या बात है। तो सुनील भैया आज आप क्या पढ़ाने वाले हैं? दोस्तों आप लोगों की डिमांड थी, उस डिमांड पर मैं लेकर आया हूं combustion and flame in one shot. यहां पर कुछ लाइव एक्सपेरिमेंट्स भी परफॉर्म किए जाएंगे, ठीक है। सेशन को छोटा रखना है वरना काफी सारे एक्सपेरिमेंट्स मैं आपको करवाता, बट सेशन को क्योंकि कंसाइज करना है तो मैं आपको कुछ एक्सपेरिमेंट्स दिखाऊंगा, फील दिलाऊंगा, थ्योरी पढ़ाऊंगा और आपको मजा आएगा। ठीक है दोस्तों, स्टार्ट करें। जी सुनील भैया स्टार्ट करिए। अच्छा, आपको एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट और कर दूं कि आपकी पहली क्लास चार बजे होगी और Pariksha Abhyas में दूसरी क्लास साढ़े छह बजे होगी, ठीक है। आप ही लोगों का डिमांड था कि थोड़ा सा ब्रेक चाहिए, तो बिल्कुल बीच में ब्रेक मिलेगा। सपर खाओ, नाश्ता करो, फिर दूसरी क्लास अटेंड करो, है ना। चलिए सुनील भाई क्या क्या पढ़ाएंगे, देखिए मैं आपको क्या क्या पढ़ाऊंगा आपको बता देता हूं। Combustion and its types on the basis of light energy पहले पढ़ाऊंगा, फिर Combustion के प्रकार आपको पढ़ाऊंगा on the type of ignition source and the products, बहुत बेहतरीन चीज है ये। फिर introduction to the fire and fire tetrahedron, हमने तो फायर ट्रायंगल पढ़ा है भैया, आपको फायर टेट्राहेड्रन पढ़ाएंगे। फिर उसके बाद Flame एंड इट्स स्ट्रक्चर, उसके बाद types of Flame, उसके बाद calorific value of a fuel, और बाकी जो अदर टॉपिक्स हैं लाइक एक्सटिंग्विशिंग ऑफ फायर, है ना, या फिर basically ideal fuel, good fuel, harmful products, वो सारे के सारे सवालों के थ्रू कवर करूंगा। साथ ही साथ pw प्रयोगशाला के अंदर होंगे आपके लाइव एक्सपेरिमेंट्स, ठीक है, बिल्कुल। पोल भी होगा, पोल भी होगा, पोल भी होगा। There will be poll, there will be, uh, high quality concepts, उसके बाद लाइव एक्सपेरिमेंट्स। तो बहुत सारी चीजें यहां पर मेरे प्यारे भाई बहनों को मिलने वाली है सेशन में। तो रेडी हो जाइए, एकदम स्क्रीन के सामने एकदम तैयार होके बैठिए। एक पानी की बॉटल रख लीजिए, कुछ खाने पीने का सामान रख लीजिए, पानी पीते रहिएगा, बॉडी के अंदर फ्लूइड मीडियम बढ़ता रहेगा, तो एक तो दिमाग तेज चलेगा क्योंकि ज्यादा अमाउंट ऑफ ब्लड फ्लो होगा, दूसरा मेरे दोस्त बॉडी का टेम्परेचर कंट्रोल रहेगा, तीसरा आप अलर्ट रहोगे क्योंकि आप टॉयलेट करने भी जाओगे, है ना, नींद नहीं आएगी पानी पीते रहोगे तो। एडवांटेजेस है, क्या बात है, बहुत मजा आएगा, बहुत मजा आएगा दोस्तों। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट बात और, बच्चे कहते हैं कि सुनील भैया मैचस्टिक वाला जो कंसेप्ट है ना, वो क्लास में थोड़ा और अच्छे से विजुअलाइज करना है, ऐसे विजुअलाइज करना है कि मजा आ जाए। तो इसके लिए मैंने ना एक एनिमेटेड वीडियो बना रखा है और इससे बेहतरीन एक्सप्लेनेशन आपको इस कंसेप्ट का मिल नहीं सकता। कितनी देर का वीडियो है? 16 मिनट का वीडियो है, जहां पर मैंने आपको हिस्ट्री और केमिस्ट्री ऑफ मैचस्टिक बहुत प्यार से समझाया है। मैं चाहता हूं कि आप इसको जरूर से देखना। ये वीडियो आपको pw little champs पे मिल जाएगा, इसको जरूर से आप देखना दोस्तों। इसमें काफी ज्यादा मेहनत लगी है वीडियो को बनाने में। इस वीडियो के फाइनल एडिटिंग तक हमें ढाई महीना लगा, 2 से ढाई महीना फाइनल एडिटिंग तक पहुंचने में। So please go and watch this video. ये टॉपिक येलो कलर के एक बॉक्स में छोटा सा ncert में दे रखा है, जिसपे मैंने 16 मिनट 45 सेकंड का एक वीडियो बनाया है, जाकर इसको जरूर से देखना इस सेशन के बाद। ठीक है भैया, चलिए तो let's start with the very first thing, that is combustion और उसके प्रकार, that is on the basis of light energy. किताब को बिल्कुल भूल जाइए, जो आपको भैया बताएं, जिस तरीके से बताएं, आप उसको इमेजिन करना, सोचना, उस पे आपको मजा आएगा। अब Combustion क्या है, सबसे पहले ये हमारे दिमाग में सवाल आना चाहिए। नहीं आ रहा है तो दिक्कत है, आ रहा है तो बहुत बढ़िया है। तो सबसे पहला सवाल, व्हाट इज Combustion, <coughs> फिर उसके प्रकार on the basis of light energy क्या है। धीरे धीरे स्टार्ट करेंगे, आराम से स्टार्ट करेंगे। चलिए, तो Combustion क्या है दोस्त? Combustion क्या है? Combustion है मेरे प्यारे दोस्त, मेरे प्यारे बच्चे, एक केमिकल रिएक्शन जिसे हिंदी में कहते हैं रासायनिक प्रतिक्रिया। क्या कहते हैं? रासायनिक प्रतिक्रिया। एंड ये क्या होती है? That is nothing but process of a chemical change.
आपके रासायनिक परिवर्तन के प्रोसेस को आप रासायनिक प्रतिक्रिया कहते हैं। यानी ये process of a chemical change है, यानी ये केमिकल रिएक्शन है। तो पहली बात, Combustion सुनील भैया एक प्रकार की केमिकल रिएक्शन है, यानी process of a chemical change है, यानी रासायनिक परिवर्तन है। अब रासायनिक परिवर्तन में क्या होता है? रासायनिक परिवर्तन में यह होता है मेरे दोस्त कि कोई चीज है वो किसी और चीज से इंटरैक्ट या फिर रिएक्ट करती है, या फिर वो पर्टिकुलर चीज के साथ इस प्रकार का परिवर्तन होता है कि वो ऐसी चीजों का निर्माण करती है जिसका जो आपका केमिकल कॉम्पोजिशन है वो इनिशियल चीज से क्या है, डिफरेंट है, अलग है। जैसे अगर मैं इस पेपर के कप को जला दूँ तो ये पेपर का कप नहीं बचेगा, ये राख में कन्वर्ट हो जाएगा और गैसियस प्रोडक्ट निकलेंगे इसमें। तो इसे हम क्या बोलेंगे कि इसका क्या हुआ है, केमिकल चेंज हुआ है। तो Combustion इसी प्रकार का क्या है, केमिकल रिएक्शन, या आप कह सकते हैं प्रोसेस ऑफ केमिकल चेंज है। इसमें क्या होता है कि एक सब्सटेंस, जो सब्सटेंस Combustion शो करता है उसे हम बोलते हैं कंबस्टिबल। क्या बोलते हैं? कंबस्टिबल सब्सटेंस। ठीक है दोस्त, तो Combustion एक प्रकार की रासायनिक प्रतिक्रिया है जिसके अंदर एक कंबस्टिबल सब्सटेंस रिएक्ट करता है एयर में प्रेजेंट ऑक्सीजन से। ठीक है, एयर में ऑक्सीजन कितना है? ऑक्सीजन इज 20.95% इन एयर। हमारे आसपास जो हवा है उसमें 20.95% एयर है। कभी-कभी Combustion कराने के लिए हम प्योर ऑक्सीजन की सप्लाई भी कर देते हैं। अब इससे क्या बनता है राजा बेटा? इससे बनती है हीट, हीट। और दूसरा क्या बनता है बेटा? Light energy. लाइट एनर्जी का मतलब होता है कौन सी ऊर्जा? जिससे हम देख पा रहे हैं। लाइट एनर्जी, जिस एनर्जी से हम देख पा रहे हैं अपने आसपास चीजों को, इसे ऊर्जा। ये कौन सी ऊर्जा है? ये लाइट वाली ऊर्जा है, लाइट एनर्जी है, अलॉन्ग विद डिफरेंट प्रोडक्ट या फिर प्रोडक्ट्स। अब मैं यहाँ पर आपको इसके बेसिस पे डिफरेंशिएट करूँगा कि Combustion के प्रकार क्या होते हैं। पहले आप समझना कि कोई भी कंबस्टिबल सब्सटेंस, अभी मैं आपको एक्सपेरिमेंट भी दिखाऊँगा, कोई भी कंबस्टिबल सब्सटेंस जब आपका एयर में प्रेजेंट ऑक्सीजन से रिएक्ट करता है, कोई भी कंबस्टिबल सब्सटेंस एयर में प्रेजेंट ऑक्सीजन गैस से रिएक्ट करता है तो वो काफी सारे डिफरेंट सब्सटेंसेस का निर्माण करता है, जिसे हम कहते हैं प्रोडक्ट या प्रोडक्ट्स। एक से ज्यादा हो सकते हैं। साथ में ये गर्मी निकालता है यानी हीट एनर्जी निकालता है, और साथ ही साथ ये लाइट एनर्जी यानी वो एनर्जी जिससे हम आसपास की चीजों को देख सकते हैं उसका निर्माण करता है।
समझ रहे हैं आप? लाइट एनर्जी का निर्माण करता है। रूम में अंधेरा कर दीजिए, मोमबत्ती जलाइए, मोमबत्ती से पूरा रूम चमकने लगेगा। कौन सी एनर्जी की वजह से रूम चमक रहा है? आप चीजों को देख पा रहे हैं। That is what, that is light energy. तो Combustion क्या है सुनील भैया? कोई भी ऐसा सब्सटेंस जो Combustion शो करे, जब वो ऑक्सीजन से इंटरैक्ट करता है तो वो प्रोडक्ट या प्रोडक्ट्स साथ में हीट और लाइट एनर्जी का निर्माण करता है। जैसे अगर मैं पेपर को जलाता हूं तो पेपर मेरा कंबस्टिबल सब्सटेंस है, इससे बनती है राख, राख के साथ बनते हैं गैसियस प्रोडक्ट, साथ में निकलती है हीट एनर्जी, हाथ लगाओगे हाथ जल जाएगा, साथ में निकलती है लाइट एनर्जी। मेरे राजा बेटा रिलेट कर पा रहे हैं कि नहीं? ये देखिए राजा बेटा, ये देखिए, इसको जलाया, ठीक है जला दिया, हाँ ये कंबस्टिबल सब्सटेंस है, हवा में प्रेजेंट ऑक्सीजन गैस से रिएक्ट कर रहा है, प्रोडक्ट बनाएगा, यहां पे राख बचेगी, राख, साथ में हीट, हाथ लगाऊंगा हाथ जल जाएगा, और लाइट, ये, ये क्या है? लाइट एनर्जी है, मतलब इससे आसपास की चीजें दिखने लगेगी, अंधेरा कर दूंगा तो चीजें दिखने लगेगी इसकी वजह से। ये मैंने बुझाया, ऐसे कहते हैं स्मोदरिंग। कैसे किया मैं अभी बताऊंगा आपको। आग बुझाई मैंने कार्बन डाइऑक्साइड गैस से, ये मैं आपको अभी बताऊंगा, ठीक है। अब सुनील भैया लाइट एनर्जी के बेसिस पे क्या खेल होता है, है? ये कौन सी नई बात कर दी तुमने, हमारी किताब में तो नहीं लिखा। तो तुम्हारी किताब में लिखा है पहले ही पन्ने पे, लाइट एनर्जी दो प्रकार की है। अब लाइट एनर्जी पे गेम खेलते हैं, लाइट एनर्जी पे गेम खेलते हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक सेकेंड, एक सेकेंड, यहां पर एक सेकेंड दोस्त, हमारा लाइट एनर्जी क्यों नहीं टैप हो रहा? चलिए कोई दिक्कत नहीं है, आ गया। तो लाइट एनर्जी जो बेसिकली है वो दो प्रकार से निकलेगी, ध्यान से देखना। लाइट एनर्जी जो है वो दो प्रकार से निकलती है। लाइट एनर्जी दो प्रकार से निकलती है। पहला प्रकार होता है Flame, यानी जिसे हिंदी में हम कहते हैं लपटे, कुछ इस प्रकार लाइट एनर्जी निकले। या कभी-कभी लाइट एनर्जी किस प्रकार निकलती है, ऐसे ग्लो के फॉर्मेट में निकलती है। अगरबत्ती जलाते हैं तो ग्लो के फॉर्मेट में निकलती है लाइट एनर्जी। अगर आप मोमबत्ती जलाते हैं तो ऐसे लपटों के फॉर्मेट में निकलती है लाइट एनर्जी। तो Combustion में जो लाइट एनर्जी निकलती है वो दो प्रकार से है, या तो ऐसे लपटे बनाएगी, ये देखिए, या वो सिर्फ और सिर्फ चमकेगी, सिर्फ और सिर्फ ग्लो। अभी अगरबत्ती जलाओ सिर्फ चमकेगी, कोयला जलाओ सिर्फ चमकेगा, है ना। तो फिर इस बेसिस पे हम क्या बोलते हैं, जब लपटे निकलती है राजा बेटा तो इसे बर्निंग कहते हैं। क्या कहते हैं राजा बेटा? इसे बर्निंग कहते हैं। और बर्निंग कब कोई सब्सटेंस शो करता है?
कोई भी चीज, कोई भी कंबस्टिबल सब्सटेंस, जैसे कि यहां पर मैंने कागज को जलाया तो ये लपटे निकाल रहा था। ये लपटे कब निकालेगा? ये लपटे सिर्फ और सिर्फ तब निकालेगा जब वो सब्सटेंस जलते समय वेपर्स में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी इनटू गैसियस फॉर्म। समझा पा रहा हूं? जब ये गैसियस फॉर्म में आ जाएगा। समझ में आ रही है बात? कोई भी चीज जब आपकी लाइट एनर्जी लपटों के फॉर्मेट में निकालती है तो वो सिर्फ तब और तब पॉसिबल है जब वो सब्सटेंस जलते समय वेपर्स में यानी गैसियस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। सीनियर ग्रेड्स में आप इसे पढ़ोगे, एंडोथर्मिक पायरोलिसिस कहते हैं, आगे जाके पढ़ोगे। कोई भी चीज अगर flames के फॉर्मेट में लाइट एनर्जी निकालती है, इसका मतलब वो वेपराइज हो रही है, यानी गैसियस स्टेट में आने वाली है, आई है उसके बाद लपटे निकलती है। तुम्हारे दिमाग में सवाल होगा, सुनील भैया लकड़ी जलती है तब भी लपटे निकलती है, तो लकड़ी जलती है ना राजा बेटा, तो सॉलिड से लिक्विड और लिक्विड से गैस बनती है। जब आपकी अगर, अ, मोमबत्ती जलती है ना, तो वैक्स आपका लिक्विड स्टेट में आता है, दिखता भी है, मोम पिघलता है और फिर वो वेपराइज होता है, यानी गैसियस फॉर्म में आता है, इसीलिए लपटे निकलती है। और ग्लो के फॉर्मेट में होती है तो इसे क्या कहते हैं? किताब में है ही नहीं, कहीं कोई पढ़ाता ही नहीं है, इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं स्मोल्डरिंग। ये कंसेप्ट सबसे पहले सुनील भैया लेकर आए, हर जगह, किसी किताब में मेंशन नहीं है, यूट्यूब पे मैं देखता हूं, मेरे को देखकर काफी एजुकेटर्स ने कॉपी किया है, बट सबसे पहले मैंने ये चीज बताई थी बच्चों को। आपने कहां से पढ़ ली? रिसर्च से, क्योंकि ncert ने हुक क्वेश्चन करके छोड़ दिया कि लाइट एनर्जी दो प्रकार से बनती है, flame और ग्लो। अब किसी किताब में ग्लो को डिफाइन नहीं किया हुआ, ये भैया ने रिसर्च करी तो भैया को मिला, तो भैया ने पढ़ाया, दो साल से पढ़ा रहे हैं इसी चीज को, है ना। इससे पहले मैं भी नॉर्मल इस प्रोसेस को पढ़ा रहा था, इससे पहले जो और चार पांच साल थे, फिर और रिसर्च करने पे दिमाग में लगा कि नहीं और सवाल आ रहे हैं और अच्छे से और बढ़िया बताते हैं, तो हमने ये कंटेंट ऐड किया से दो ढाई साल पहले। तो अगर लाइट एनर्जी ग्लो के फॉर्मेट में है तो इसे कहते हैं स्मोल्डरिंग। ये मेरे दोस्तों कौन सा प्रकार का combustion है? फ्लेमलेस फॉर्म ऑफ combustion है। समझ गए आप? फ्लेमलेस फॉर्म ऑफ combustion है। मैं आपको समझा पा रहा हूं क्या? यह है फ्लेमलेस फॉर्म ऑफ combustion. तो combustion के दो प्रकार हैं। अगर लाइट एनर्जी लपटों के फॉर्मेट में होगी तो इसे कहते हैं बर्निंग, क्योंकि यहां पर सब्सटेंस वेपर के फॉर्मेट में गैसियस फॉर्मेट में आ जाता है। अगर यहां पर लाइट एनर्जी ग्लो के फॉर्मेट में है तो इसका यह मतलब है कि इसको कहते हैं smouldering flameless form of combustion, यानी यहां पर कोई लपटे नहीं निकलेगी, कोई भी सब्सटेंस वेपराइज नहीं हो रहा होगा। अब सिर्फ बातें नहीं करेंगे, प्रैक्टिकली करके दिखाएंगे तो ज्यादा मजा आपको आने वाला है। चलिए इस चीज को प्रैक्टिकली करके दिखाते हैं।
आपको बढ़िया सा फील दिलाते हैं इस चीज के बारे में, ठीक है। तो यहां पर मैं आपको ये चीज प्रैक्टिकली दिखाने वाला हूं, ठीक है दोस्त, प्रैक्टिकली दिखाने वाला हूं, ध्यान से देखिएगा इस चीज को, मैं आपको प्रैक्टिकली चीज दिखाने वाला हूं, है ना। चलिए अब आई होप आपको मेरी स्क्रीन यहां पर नजर आ रही होगी, ठीक है। मैं आपको ये चीज प्रैक्टिकली करके दिखाता हूं, ठीक है। दिख गया हूं मैं? हाँ देखो, सबसे पहले मेरे पास क्या है, ये धूप बत्ती है ना। तो देखिए जब मैं इसको जलाता हूं, इसको जलाता हूं, ठीक है, है ना, लाइट एनर्जी देखना इसमें किस फॉर्मेट में निकल रही है, देखो ग्लो के फॉर्मेट में लाइट एनर्जी किस फॉर्मेट में, ग्लो के फॉर्मेट में। मैं आपको और क्लोजली इसके बारे में अभी दिखाता हूं, अभी आप देखना। मैं यहां पर लाइट को बंद भी करूंगा तो ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा तुम्हें, ठीक है। यहां पर लाइट को बंद करता हूं तो ज्यादा अच्छी तरीके से तुम्हें समझ में आएगी कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं, ठीक है। लाइट को बंद कर देता हूं ताकि ज्यादा अच्छी तरीके से मैं आपको यह चीज समझा सकूं, ठीक है। आइए ध्यान से देखना दोस्तों, लाइट एनर्जी किस फॉर्मेट में है, ठीक है, ध्यान से देखना। अभी कुछ दिख नहीं रहा है, है ना। अभी यहां पर मैं जला रहा हूं मैग्नीशियम का रिबन, देखो यहां जला रहा हूं मैग्नीशियम का रिबन। लाइट एनर्जी क्या है, ग्लो के फॉर्मेट में, देखो लाइट एनर्जी देख रहे हो, ये flames के फॉर्मेट में, मैग्नीशियम रिबन। चलो ये लाइट एनर्जी यहां पर निकली flames के फॉर्मेट में, और यही अगर मैं अगरबत्ती को यहां पर जलाऊं, समझ रहे हो, flames के फॉर्मेट में लाइट एनर्जी निकली। यहां पर देखो अगर इसको मैं जलाता हूं तो लाइट एनर्जी किस फॉर्मेट में निकलती है। यहां पर तुमने देखा मैग्नीशियम रिबन को जलाया तो व्हाइट कलर की Flame निकली। अब देखो इसको देखना, इसको देखना, यहां पर जब अगरबत्ती को जला रहा हूं, देख रहे हो ग्लो, ग्लो दिख रहा है, ये क्या है, ये भी आपका combustion है, लेकिन इस प्रकार को हम कहते हैं स्मोल्डरिंग। लाइट एनर्जी ग्लो के फॉर्मेट में इसको कहते हैं स्मोल्डरिंग। लाइट एनर्जी ग्लो के फॉर्मेट में इसको कहते हैं स्मोल्डरिंग। दिख रहा है, ध्यान से देखिए, दिख रहा है, ये रहा लाइट एनर्जी ग्लो के फॉर्मेट में, इसको कहते हैं स्मोल्डरिंग। दिख रहा होगा आई होप यहां पर, ठीक है। इसको बुझा देते हैं यहां पे। चलिए अब बताएंगे कितने बच्चों को ये बात समझ में आई। देखिए लाइट एनर्जी या तो Flame के फॉर्मेट में निकलेगी या बेसिकली ग्लो के फॉर्मेट में होगी। आई होप मैं आपको ये समझा पा रहा हूं, आई होप मैं आपको ये समझा पा रहा हूं, आई होप आप लोगों को ये बात क्लियर है, आई होप आपको ये बात क्लियर है, है ना? ठीक है, समझ में आ गई बात? क्लियर है दोस्त? क्लियर है बात? मजा आ रहा है क्या? ओपी लग रहा है? ठीक है, ये थी मैग्नीशियम रिबन जिसको अपन ने जलाया। देखिए मैग्नीशियम की रिबन होती है सिल्वरी ग्रे कलर की होती है, ये देखिए। इसको मैंने जब एक्सट्रीम अमाउंट ऑफ हीट दिया तो एयर में प्रेजेंट ऑक्सीजन गैस के साथ रिएक्ट करके इसने प्रोडक्ट बनाया व्हाइट कलर का मैग्नीशियम ऑक्साइड का, साथ में हीट और साथ में लाइट। अब लाइट क्या है? व्हाइट कलर की डेजलिंग व्हाइट Flame इसने बनाई, ठीक है। तो ये भी Combustion का एक प्रकार है। इसको मैं रिवाइज भी करवा देता हूं कंसेप्ट को, एक वीडियो दिखा के कंसेप्ट रिवाइज करवा देता हूं, ठीक है, ठीक है। अब देखो और दिखा देता हूं, और दिखा देता हूं, और दिखा देता हूं, एक और एक्सपेरिमेंट भी देख लीजिए फटाफट से।
Magnesium burns with a bright white light. हर कोई बस बोलता है, लेकिन करके कौन दिखाएगा?
करके कौन दिखाएगा?
अरे करके कौन दिखाएगा?
अरे करके कौन दिखाएगा?
अरे करके कौन दिखाएगा?
मैं करके दिखाऊंगा। चलिए आई होप अब आपको ये देखकर चीज समझ में आ रही है, ठीक है, समझ में आ रही है बात। तो देखिए मैंने आपके इस कंसेप्शन, मतलब जो मिसकंसेप्शन था या ये लैक ऑफ कंसेप्ट था, इसको क्लियर कर दिया है यहां पर, ठीक है दोस्त, समझ में आ रही है। तो अगर Combustion प्रोसेस में लाइट एनर्जी आपकी लपटों के फॉर्मेट में निकलती है तो इसे बर्निंग कहते हैं, इसे बर्निंग कहते हैं क्योंकि सब्सटेंस वेपर्स में कन्वर्ट होता है और इस प्रकार से लपटे निकालता है। जैसे अगर ये मैं जलाता हूं तो यहां पर भी लाइट एनर्जी लपटों के फॉर्मेट में आएगी। देखो light energy is in the form of flames, हटा देता हूं, ये देखो लपटे निकल रही है, लपटे मतलब ये light energy is in the form of flames, ठीक है राजा बेटा, ठीक है। लेकिन यही अगर मैंने जब अगरबत्ती जलाई तो लाइट एनर्जी ग्लो के फॉर्मेट में थी, इसे हम कहते हैं smouldering, that is basically flameless form of combustion. तो ये Combustion के दो प्रकार हैं जो आपको समझ में आने चाहिए, ठीक है, ठीक है भैया। चलो आगे चलेंगे। अब आप इस सवाल का आंसर करेंगे फटाफट से। Is it correct to say burning of wood और Combustion ऑफ वुड? अब देखिए Combustion के दो प्रकार हैं, बर्निंग एंड स्मोल्डरिंग। तो क्या ये सही है कि मैं बोलूं बर्निंग ऑफ वुड और Combustion ऑफ वुड? आप लकड़ी को देखिए, क्या ये सही है? क्या ये सही है? Is it correct to say burning of wood और combustion ऑफ वुड? जल्दी से बताइए, फटाफट से बताइए दोस्त, फटाफट से बताइए, फटाफट से बताइए। क्या बात है, क्या बात है। ओपी बच्चे, ओपी ओपी ओपी, क्या बात है। ओपी बच्चे अपने, ओपी बच्चे, क्या बात है। बच्चे अपने ओपी हैं, बच्चे अपने ओपी हैं, क्या बात है, बहुत बढ़िया। <laughs> क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, बहुत बढ़िया। So is it correct to say burning of wood और combustion of wood? So the correct answer to this is yes. 95% बच्चों ने सही दिया है। आरुष, अनुराग, वृद्धि, भरत, नाजिया, गौरिका, आशीष, आयुष, अर्पिता, कामिनी, बहुत बढ़िया दोस्त, बहुत बढ़िया। अब देखो यस, यहां पर यह सही है क्योंकि लाइट एनर्जी किस प्रकार में है? Light energy is in the form of flames. Light energy is in form of flames. Light energy लपटों के फॉर्मेट में है, तो ये बिल्कुल सही है कि इसे हम combustion ऑफ वुड कहें या फिर बर्निंग ऑफ वुड कहें, सही है। अब देखना, यहां पर देखना, is it correct to say burning of incense stick? मैं इस चीज के काफी ज्यादा अगेंस्ट हूं जब किताबें ये लिखती हैं बर्निंग यहां पर लिखती हैं, पर आप देखिए, आप आंसर कीजिए, लाइट एनर्जी ग्लो के फॉर्मेट में है, क्या यह सही है कि मैं यहां पर बोलूं बर्निंग ऑफ इंसेंस स्टिक? क्या आपको दोस्त ये लगता है कि यह सही है? भाई ये अगर मैंने धूप बत्ती जलाई तो लाइट एनर्जी ग्लो के फॉर्मेट में थी, अब इसको बर्निंग बोलना क्या सही है? इंसेंस स्टिक, ये इंसेंस स्टिक है, क्या ये सही है? क्या ये सही है? क्या ये सही है? अरे वाह, क्या बच्चे अपने ओपी बच्चे हैं, बहुत बढ़िया। तुम बेटा बहुत बढ़िया बच्चे हो, मजा आ गया ओपी। अब मजा आ रहा है ना, अपन इतने बढ़िया बच्चे, मजा आता है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। ये अपने ओपी बच्चे हैं, एकदम ओपी। देखिए बहुत सही। यहां पर हमारे पास कौन कौन है? Saqib, Sanjeev, Purushottam, Arpita, fake head gamer, Manohar, Raunak, Gaurika, Surendra and Saksham. क्या बात है दोस्त, तो बिल्कुल सही बेटा। देखिए किताबों में आपको ये देखने के लिए मिलेगा, मैं आपको अभी बता देता हूं, लेकिन ये गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि लाइट एनर्जी किस फॉर्मेट में है? लाइट एनर्जी जो है यहां पर, light energy is in form of glow. आप ncert खोल लो, वहां पर पहले पेज पे यह बात लिखी हुई है। Combustion में लाइट एनर्जी दो फॉर्म में निकलेगी, पहला Flame, दूसरा ग्लो। ग्लो के फॉर्मेट में निकलेगी तो यानी यहां पर हमें इसे क्या बोलना है? हमें इसे बोलना है स्मोल्डरिंग और combustion ऑफ इंसेंस स्टिक। देखिए Combustion तो आप बोल ही सकते हैं भाई, Combustion के दो प्रकार है, एक बर्निंग और एक स्मोल्डरिंग। बर्निंग हमें तब बोलना है जब लाइट एनर्जी Flame के फॉर्मेट में है, स्मोल्डरिंग हमें तब बोलना है जब लाइट एनर्जी ग्लो के फॉर्मेट में है। तो स्मोल्डरिंग और Combustion ऑफ इंसेंस स्टिक। तो जब भी आपको कोई ऐसा बोलता है, है ना, कि आप यहां पर बर्निंग शब्द का इस्तेमाल करें तो वो गलत है, गलत है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। अब मैं चाहता हूं कि मेरे राजा बेटा यहां पर यह ट्राई करे कि कौन से सब्सटेंस कंबस्टिबल है और कौन से नॉन कंबस्टिबल है। यानी कंबस्टिबल का मतलब that shows Combustion, या तो वो जलेंगे या तो वो ग्लो करेंगे। Don't show combustion, don't show combustion. आओ राजा बेटा हम लोग साथ में मिलके करते हैं। लकड़ी, क्या सुनील भैया लकड़ी जलती है कि नहीं जलती है? लकड़ी कंबस्टिबल है कि नॉन कंबस्टिबल है? एक काम करो लकड़ी को जलाओ, ठंड का मौसम है भैया, लकड़ी जलती है। वैसे तो मैं मना करता हूं लकड़ी जलाने से, पॉल्यूशन होगा, पर फिर भी लोग लकड़ी जलाते हैं, हम बैठते हैं, हाथ तापते हैं। भाई जलती है कि नहीं जलती है? सिंपल सी बात है, हाँ जलती है। पेपर जलता है कि नहीं जलता है? लो अभी जला के दिखाते हैं। पेपर जलता है कि नहीं जलता है ये बताओ। जला, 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 जल गया, जल गया। हाँ। लोहे की कील्स क्या Combustion शो करती है? नहीं मेरे राजा बेटा, नहीं करती, बस ठीक है। केरोसिन बिल्कुल पेट्रोलियम प्रोडक्ट है, हंड्रेड परसेंट। पत्थर बाय। स्ट्रॉ, अब स्ट्रॉ देखिए प्लास्टिक की स्ट्रॉ हो सकती है, पेपर की स्ट्रॉ हो सकती है। आप सोचना, जब किताब बनी थी तब शायद पेपर स्ट्रॉ थी कि नहीं थी, मुझे नहीं आइडिया है, पर किताब शायद सोच रहे हो कि प्लास्टिक बोल दे या पेपर की बोल दे, दोनों ही बोल लो, दोनों ही जलती है, कोई भी बोलो जलती है। चारकोल हंड्रेड परसेंट। चारकोल क्या है? ये चारकोल आपका इंसेंस स्टिक में होता है, इन इंसेंस स्टिक आपकी जो अगरबत्ती है ना, इसके अंदर चारकोल होता है। इसमें क्या है? इसमें चारकोल है, कार्बन का एक प्रकार है, ठीक है ना। In incense stick this is nothing but a form of carbon, form of carbon. Matchsticks, माचिस की तीली, माचिस की तीली जलती है कि नहीं जलती है? ठीक है, ऐसे बुझाना नहीं है, मजाक था ये, ठीक है। ग्लास, ठीक है ना, मतलब यहां पर टिक इधर कर दो, क्रॉस करने की जगह यहां पर क्या कर दो, इधर टिक कर दो, ठीक है, समझ गए ना? हाँ चलो, समझ में आ गई बात जी।
बहुत बढ़िया बेटा। तो लकड़ी कंबस्टिबल है मेरे राजा बेटा, बिल्कुल सही। पेपर कंबस्टिबल है मेरे राजा बेटा, बिल्कुल सही। आयरन नेल्स कंबस्टिबल नहीं है सुनील भैया, जब मैं इसको जलाता हूं तो ये जलता नहीं है, लाल हो जाता है, जलेगा नहीं। केरोसिन कंबस्टिबल है क्या? हाँ। स्टोन का पीस ना, स्ट्रॉ हाँ, चारकोल हाँ, मैचस्टिक्स हाँ, ग्लास ना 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 ना। चारकोल मेरे राजा बेटा क्या होता है? कार्बन का एक प्रकार है चारकोल। अब अलग-अलग प्रकार के चारकोल्स होते हैं। देखिए, एक होता है wood charcoal, activated charcoal, sugar charcoal, अलग-अलग प्रकार के चारकोल्स होते हैं। कार्बन का फॉर्मेट होता है, कार्बन जो होता है ना, कार्बन नॉन मेटल होता है, कार्बन उसका प्रकार होता है ये, ठीक है। ये क्या है? फॉर्म ऑफ कार्बन, लिख देता हूं यहां पे, charcoal is nothing but form of carbon. एक काम करना, तुमको घर पे चारकोल बनाना है क्या? तुमको घर पे चारकोल बनाने का मन है क्या? बोलो हाँ है। कुछ मत करना, मम्मी को बोलना कि मम्मी मेरे साथ किचन में चलो। मम्मी बोलेगी ठीक है। मम्मी को बोलना मम्मी आप एक चम्मच लो, मम्मी ले लेंगी। मम्मी उसके ऊपर थोड़ा सा चीनी ले लो, मम्मी ले लेंगी। फिर गैस पे जलते जो चूल्हा है ना, नीले कलर की जो Flame आ रही है उस पर रख दो, मम्मी रख देगी। तो आप क्या क्या देखेंगे आप सुनना। पहले वो चीनी पिघलेगी, पिघलेगी, उसके बाद वो चीनी जलेगी। कोई दिक्कत नहीं, डरना नहीं है, उसको पकड़ के रखना है चम्मच को, कपड़े से पकड़ सकते हैं, किसी भी चीज से, बढ़िया से जलेगी। उसके बाद आप देखेंगे वो चीनी काली हो गई है, उसमें से पानी जो है मॉइस्चर बाहर निकल जाएगा, चीनी काली पड़ जाएगी। वो काली चीनी क्या है? शुगर चारकोल। घर पे आपने चारकोल बनाया, शुगर चारकोल। चारकोल कार्बन का एक प्रकार है, इसके काफी सारे प्रकार होते हैं, wood charcoal, activated charcoal, sugar charcoal. ये आपकी इंसेंस स्टिक में यूज किया जाता है और आसानी से जल जाता है। आपको ये याद रखो, इंसेंस स्टिक में इंसेंस स्टिक जल रहा है, हाँ, तो ये शो करता है Combustion, ठीक है जी भैया। चलो आगे आ जाओ दोस्त। अब मुझे बताओ फटाफट से इसका आंसर दो, जल्दी से इसका आंसर देंगे जल्दी से। Sun produces heat and light due to combustion. जो सूर्य देवता है ये रोशनी देते हैं हमको, है ना, धरती के ऊपर रोशनी आती है सूरज से और हमें हीट भी मिलती है। ठंड में हम धूप में बैठते हैं, मम्मी हम धूप में बैठ रहे हैं, हमको अच्छा लग रहा है। इसके पीछे एक रीजन है, इंफ्रारेड वेव्स की वजह से आपको गर्मी लगती है, सूरज के अंदर वो होती है। लेकिन आप ये समझो क्या ये Combustion की वजह से हो रहा है? यस और नो? सूर्य से जो आपकी हीट और लाइट आती है, क्या वो Combustion से आ रही है? जब Combustion होता है तो कंबस्टिबल सब्सटेंस ऑक्सीजन की प्रेजेंस पे रिएक्ट करके प्रोडक्ट के साथ हीट और लाइट एनर्जी निकालता है, हमने अभी देखा। तो क्या ये हीट और लाइट Combustion की वजह से है?
राजा बेटा ये हीट और लाइट क्या Combustion की वजह से है? क्या सूर्य देवता जो हमें रोशनी देते हैं, क्या सूर्य देवता जो हमें हीट एनर्जी देते हैं, क्या वो Combustion की वजह से है? ऑब्वियसली क्या है इसका आंसर? इसका ऑब्वियस आंसर है नो, ऐसा नहीं है। अब देखिए कंफ्यूजन था यहाँ पर, नो। साकिब, राहुल, फन बुखारी, सदाब खान, मोपली, लामिश, पल्लवी, उत्कर्ष, काजू, स्टेटस जोन, क्या बात है भाई, प्रिया। अब देखो नहीं, याद रखना नहीं, सूर्य जो है इसके अंदर बेसिकली एक न्यूक्लियर रिएक्शन होती है, न्यूक्लियर रिएक्शन स्पेसिफिकली आगे चल के आप पढ़ेंगे, इसे कहते हैं न्यूक्लियर फ्यूजन होता है, न्यूक्लियर फ्यूजन होता है, nuclear fusion of hydrogen to form helium. यानी फ्यूजन का मतलब है कि चीजों का कंबाइन करना और उससे किसी नई चीज का बनना। तो न्यूक्लियर फ्यूजन होता है हाइड्रोजन का, जिससे हीलियम का निर्माण होता है, और इसी वजह से काफी ज्यादा क्या निकलती है, हीट एंड लाइट एनर्जी निकलती है। क्या निकलती है बेटा? Heat and light energy are released. और आपको मजे की बात बता दूँ मैं, जब आप अर्थ के एटमॉस्फेयर से बाहर जा रहे हो तो ऑक्सीजन है क्या बेटा वहाँ पे? आप मुझे बताइए क्या सूरज के वहाँ पर ऑक्सीजन कहाँ से आई? यहाँ पर बेटा नो ऑक्सीजन है, there is no oxygen. Combustion के लिए ऑक्सीजन की जरूरत है वहाँ पे, आपको ये चीज समझनी पड़ेगी। तो जब लोग बोलते हैं ना सूरज की तरह जलो, तो पहले उनको बोलो कि सूरज जलता नहीं है। जब आपको कोई बोले सूरज की तरह जलो, तो बोलना सूरज जलता नहीं है। क्यों? ऑक्सीजन ही नहीं है। ऑक्सीजन होगी तब कोई चीज जलेगी। समझ में आया? Combustion किसके प्रेजेंस में हो रहा है? ऑक्सीजन गैस के प्रेजेंस में हो रहा है। वहाँ पर ऑक्सीजन ही नहीं है। तुम अर्थ के एटमॉस्फेयर से बाहर जाओगे तो ऑक्सीजन कहाँ से आ गई राजा बेटा? तो सूरज को ऑक्सीजन मिला ही नहीं तो जले कैसे? तो यहाँ पर क्या है, न्यूक्लियर रिएक्शन होती है, हाइड्रोजन से हीलियम का निर्माण होता है, हीट और लाइट एनर्जी इसीलिए निकलती है। तो यहाँ पर नो इसका आंसर है। Combustion की वजह से ऐसा कुछ नहीं होता, ऑक्सीजन ही नहीं है, कहाँ का Combustion? समझे समझे समझे? चलो अब देखो, देखिए नाउ types of combustion, ठीक है, that is based on the type of ignition source and products, ठीक है।
एक बच्चा कह रहा है सर आयरन नेल्स ग्लो करेंगी। आयरन नेल्स ग्लो करने के लिए आपको काफी ज्यादा हाई टेम्परेचर देना है। मैं हम लोग एकदम स्टैंडर्ड कंडीशन की बात करें कि हमने हीट किया, ठीक है, हमने अगर उसको हीट किया तो क्या वो जलेगा? नहीं, वो नहीं जलेगा। बहुत ज्यादा उसके मेल्टिंग पॉइंट टेम्परेचर तक अगर आपको लेकर जाना है तब तो कोई भी चीज इनकैंडेसेंस शो करती है। भाई आप उसके एकदम बिल्कुल बहुत ज्यादा हीट करोगे इनकैंडेसेंस करती है, ग्लो करती है। लेकिन Combustion में क्या हम बोल रहे हैं कि भाई हमने नॉर्मल उसको हीट किया है, गर्म किया है, ठीक है, हम उसके कोई इग्निशन टेम्परेचर तक उसको लेकर जा रहे हैं जो अभी हम डिस्कस करेंगे, तो क्या वो जलेगी या नहीं जलेगी, चाहे लाइट एनर्जी Flame में हो चाहे लाइट एनर्जी ग्लो के फॉर्मेट में हो, ये मतलब है। अब यहां पर फोकस कीजिए types of combustion, किस प्रकार पे उनके इग्निशन सोर्स एंड प्रोडक्ट्स के बेसिस पे। तो सबसे पहला जो टाइप ऑफ Combustion हमारे पास है, देखिए कौन कौन से हैं, तीन है। पहला है रैपिड, दूसरा है स्पॉन्टेनियस और तीसरा है एक्सप्लोसिव, या इसको सीधे सीधे बोलते हैं एक्सप्लोजन। तीन प्रकार है Combustion के। दो प्रकार on the basis of light energy is burning and smouldering. Combustion के प्रकार based on the ignition source given and आपका प्रोडक्ट्स। सुनील भैया इग्निशन सोर्स क्या होता है यह भी बता देता हूं। इग्निशन सोर्स क्या होता है? Source, source that starts combustion. ऐसा सोर्स जो आपके Combustion प्रोसेस को स्टार्ट करवाता है, इसे बोलते हैं इग्निशन सोर्स। जैसे मान लीजिए कि यहां पर जब मैं इसको जला रहा था तो मुझे इसको हीट करना पड़ रहा है, तो ये क्या बन गया, इग्निशन सोर्स बन गया मेरा। तो हमारे इग्निशन सोर्स के बेसिस पे एंड ये क्या चीजें बनाता है उस बेसिस पे Combustion के तीन प्रकार हैं। पहला रैपिड, दूसरा स्पॉन्टेनियस, तीसरा एक्सप्लोसिव। क्या होते हैं आइए तीनों मैं आपको समझाता हूं। सबसे पहला है रैपिड, रैपिड Combustion। रैपिड का मतलब क्या होता है? रैपिड शब्द से क्या समझ में आता है? यानी कि बहुत तेज, वेरी इंस्टेंटली, वेरी इंस्टेंटली, या आप कह सकते हैं वेरी फास्ट। जो चीज एकदम से हो, बहुत तेज, बहुत फास्ट, दैट इज रैपिड। क्या बात। अब देखिए रैपिड Combustion में क्या होता है, Combustible substance rapidly reacts with oxygen to produce products, साथ में हीट एंड साथ में light energy when ignited with external ignition source. तो क्या यहां पर एक्सटर्नल इग्निशन सोर्स का जरूरत पड़ेगा?
या हम खुद से वो चीज जल जाएगी, एक्सटर्नल इग्निशन सोर्स। तो आप लिखेंगे यस। जैसे फॉर एग्जांपल सुनील भैया, फॉर एग्जांपल आप पेपर को जब जला रहे थे, है ना, फॉर एग्जांपल आप पेपर को जला रहे थे, सुनना, तो क्या ये रैपिड Combustion है, यानी वेरी इंस्टेंटली वेरी फास्ट? तो हाँ ये है, ये कंबस्टिबल सब्सटेंस है। अब जैसे ही मैं इसको एक्सटर्नल इग्निशन सोर्स से गर्म करता हूं, ध्यान से देखना, इसको ऐसे गर्म करता हूं, एक्सटर्नल इग्निशन सोर्स, ये कंबस्टिबल सब्सटेंस, इसको मैं हीट करता हूं, एकदम से आग लग गई इसमें, क्या लग गई, एकदम से आग लग गई। हाँ, कंबस्टिबल सब्सटेंस एकदम से रिएक्ट करता है एयर में प्रेजेंट ऑक्सीजन से, देखिए कंटिन्यूअसली रिएक्ट कर रहा है और आग लग रही है, साथ में प्रोडक्ट्स निकाल रहा है, देखिए गैसियस प्रोडक्ट निकल रहे हैं, ये राख बन रही है, हीट निकल रहा है, साथ ही साथ लाइट एनर्जी निकल रहा है, जब हमने इसको एक्सटर्नल इग्निशन सोर्स से इग्नाइट किया। ठीक है, तो रैपिड Combustion में यह होता है कि आप कंबस्टिबल सब्सटेंस को जैसे ही एक्सटर्नल इग्निशन सोर्स से जलाते हैं, फटाफट उसमें आग लग जाती है, तो वो क्या बनाता है, प्रोडक्ट या प्रोडक्ट, साथ में हीट और लाइट एनर्जी जो Combustion में होता है कि भाई कंबस्टिबल सब्सटेंस ऑक्सीजन से रिएक्ट करता है, प्रोडक्ट या प्रोडक्ट्स बनाता है, जैसे यहां पे राख बन रही है, गैसियस प्रोडक्ट बन रहे हैं, साथ में हीट और लाइट एनर्जी निकालेगा। ठीक है बेटा, चलो तो यहां पे एग्जाम्पल्स क्या-क्या हो सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपके घर में एलपीजी गैस को जलाती है mummy, burning of LPG gas, burning of LPG liquefied petroleum gas, burning of paper, ये सारे के सारे किस प्रकार के Combustion प्रोसेस है? रैपिड Combustion। मतलब आपने कंबस्टिबल सब्सटेंस को जैसे ही हल्का सा आपने हीट किया, वो तुरंत आग पकड़ लेगा और साथ ही साथ क्या बनाएगा, प्रोडक्ट या प्रोडक्ट्स बनाएगा, साथ ही साथ हीट और लाइट एनर्जी बनाएगा। जैसे आपने घर में गैस को ऑन करते हैं और माचिस की तीली आपने लगाई, एक्सटर्नल इग्निशन सोर्स लगा, फच करके जल जाता है। इस तरीके के Combustion को रैपिड, वेरी फास्ट या इंस्टेंटेनियस Combustion कहते हैं। दिमाग में घुसा पा रहा हूं? ठीक है। दूसरा, अपने आप स्पॉन्टेनियस। ओ भाई साहब खतरनाक, स्पॉन्टेनियस। स्पॉन्टेनियस का मतलब क्या होता है? Happens on its own, happens on its own, अपने आप हो रहा है। External ignition source no, external ignition source no. जैसे मान लीजिए दोस्तों स्पॉन्टेनियस Combustion की अगर मैं बात करता हूं तो स्पॉन्टेनियस Combustion का मतलब होता है जो अपने आप हो। अब यहां पर एक्सटर्नल इग्निशन सोर्स का कोई जरूरत मेरे को नहीं है। मतलब जैसे मान लीजिए सोडियम का मेटल है, सोडियम मेटल को अगर आप रूम टेम्परेचर पे रख देते हैं, खुले में रख दीजिए, आग पकड़ लेगा। आपको जलाने का जरूरत नहीं, अपने आप आग पकड़ लेगा। पोटेशियम को रख दीजिए रूम टेम्परेचर में, पड़े पड़े आग पकड़ लेगा। आप व्हाइट फॉस्फोरस रख दीजिए रूम टेम्परेचर में, पड़े पड़े आग पकड़ लेगा। तो combustible substance shows combustion on its own without any external source of ignition, ये इंपॉर्टेंट है। मतलब पड़े पड़े कोई चीज आग पकड़ ले रही है बिना हमारे जलाए, अपने आप जल रही है, जल रही है अपने आप। तुम्हारे जीवन में ऐसे ही तो लोग हैं, तुम्हारे जीवन में लोग ऐसे ही तो है, बैठे बैठे जल रहे हैं, कुछ काम ना धाम, कोई किसी ने उंगली नहीं करी, बस जल रहे हैं। ए, जीवन में ये कर रहा है, वो कर रहा है, ये भी कर रहा है, ये वो भी कर रहा है, ये भी कर रहा है, इसको ये मिल रहा है, उसको मिल रहा है, तुमको क्या दिक्कत है? तुमको नहीं मिल रहा, मेहनत करो, हैं पपलू कहीं के, मेहनत करो ना। तुमको इसलिए नहीं मिल रहा, तुम मेहनत नहीं करना चाहते, तुम पपलू हो, समझे? हाँ। तो जीवन में आधे से ज्यादा लोग क्या शो करते हैं? स्पॉन्टेनियस Combustion शो करते हैं। बैठे बैठे जल रहे हैं लोगों से, बैठे बैठे जल रहे हैं, हैं? तुम्हारे रिश्तेदार स्पॉन्टेनियस Combustion करते हैं, उनको बताना आज ही ओ स्पॉन्टेनियस Combustion अटीने आओ, वो रिश्तेदार है तुम्हारे बेटा, वो बैठे बैठे जल रहे। अरे किसी ने ना उंगली करी ना कोई इग्निशन सोर्स ज्ञान, बैठे बैठे सोडियम की तरह मैं आग पकड़ूँगा, देखो आग लगेगी मेरे को, लग गई आग, लगाओ आग, बहुत बढ़िया। तो कौन कौन शो करता है? जैसे burning of sodium, sodium, potassium, ये बेसिकली क्या करते हैं? स्पॉन्टेनियस Combustion, पड़े पड़े आग ले ले रहे हैं रूम टेम्परेचर पे, ना हमने उंगली करी ना कुछ किया। सोडियम, पोटेशियम, व्हाइट फॉस्फोरस, बेटा रूम टेम्परेचर पे पड़े पड़े बावड़े हो जाते हैं, आग पकड़ लेते हैं। इसी वजह से इनको हमें क्या करना पड़ता है, सोडियम और पोटेशियम को हमें केरोसिन ऑयल या मिनरल ऑयल में स्टोर करना पड़ता है। व्हाइट फॉस्फोरस को हम कहाँ स्टोर करते हैं? पानी में स्टोर करते हैं, पानी से रिएक्ट नहीं करता इसलिए पानी में स्टोर करते हैं। और इससे तो काफी ज्यादा बीमारियां भी हो जाती है, फौजी जॉ हो जाता है, काफी रिएक्टिव है, इससे फौजी जॉ हो जाता है। पढ़ाऊँगा इसके बारे में भी आपको, बिल्कुल चिंता मत लेना। लेकिन आप I hope ये चीज समझ पा रहे हो। पड़े पड़े इनमें आग लग जा रही है, बैठे बैठे बावड़े की तरह आग पकड़ रहे, देखो ये पड़ा है सोडियम, बैठे बैठे झुम्मा आग लग गई, लग गई आग। हाँ हाँ बेटा, प्लास्टिक का स्ट्रॉ जलता है, लेकिन प्लास्टिक को जलाना नहीं चाहिए क्योंकि उससे काफी ज्यादा पॉइजनस गैसेस निकलती है। सुनिए, क्या प्लास्टिक जलता है? हाँ। प्लास्टिक को जलाना चाहिए ना, उससे जहरीली गैसेस निकलती है, इसीलिए नहीं करना चाहिए। प्लास्टिक का स्ट्रॉ भी जलेगा, पेपर का स्ट्रॉ भी जलेगा। समझ में आया? हाँ।
ठीक है, चलो ठीक है। अच्छा, एक बच्चा कह रहा है सर फॉरेस्ट फायर स्पॉन्टेनियस है क्या? देखिए बहुत सारी सोर्सेज इसको क्लेम करते हैं, बट ये कहीं ना कहीं कॉन्ट्राडिक्टरी है, है ना। मुझे ऐसा लगता है, खुद को भी लगता है कि कॉन्ट्राडिक्टरी है। आप किताब बोल रही है इसलिए बोलना चाहो तो बोल सकते हो, but this is somewhat very contradictory. जब आप खुद से सोचोगे तो आपको ऐसा लगेगा कि स्पॉन्टेनियस कैसे है भाई। अगर कोई घास सूखी हुई है और सूरज की तेज धूप पड़ रही है, तो सूरज की तेज धूप पड़ रही है तो आग लग गई उसके अंदर, है ना। अब इग्निशन सोर्स क्या है? सूरज की धूप। स्पॉन्टेनियस तो वो है कि रूम टेम्परेचर पे पड़े पड़े भी आग लग जाए उसमें, ठीक है ना। पर उस पर एक डीप थॉट प्रोसेस अगर आप दोगे तो आपको रूम टेम्परेचर पे भी क्या है भाई, वो जो चीज पड़ी उसका इग्निशन टेम्परेचर कम है, इसीलिए रूम टेम्परेचर पे आग पकड़ ले रहा है, है ना। तो सोचने के काफी ज्यादा जरिए हो सकते हैं, आप अगर सोचोगे तो मजा आएगा आपको। मैं भी काफी ज्यादा डीप थॉट प्रोसेस देता हूं इस चीज के ऊपर, आप भी देना, आपको भी लगेगा कि हाँ ये बात तो सही है, इस बात में दम है। देखिए मैं फॉरेस्ट फायर को अब जैसे किताब बोलती है कि मान लीजिए या, अम, कोल्ड डस्ट है या बेसिकली आपका फॉरेस्ट फायर है, स्पॉन्टेनियस पे प्लेस करने में दिक्कत क्या है? स्पॉन्टेनियस मतलब कि एक्सटर्नल सोर्स ऑफ इग्निशन ना हो। अब सूर्य देवता से हीट एनर्जी आ रही है तो आग लग जा रही है, या कभी-कभी लोगों की वजह से क्या करते हैं, कैंपिंग कर रहे होते हैं ना, कोई चीज जली हुई होती है छोड़ के निकल जाते हैं, बॉनफायर लगाते हैं निकल जाते हैं। अब उससे आग धीरे-धीरे बढ़ती है और जलती जाती है। तो आपने एक सोर्स ऑफ इग्निशन दिया ना भाई, आप बॉनफायर जलाकर बैठे थे उससे चीजें जली, तो there is a source of ignition. So that's why I feel that this point is more of contradictory. इसके दोनों साइड्स हो सकते हैं, आप भी सोचना। चलो अब आता है एक्सप्लोसिव Combustion, या बेसिकली इसको हम बोलते हैं एक्सप्लोजन मेरे दोस्त, है ना, एक्सप्लोजन। अब एक्सप्लोजन एक प्रकार का आप ये मान सकते हैं कि रैपिड Combustion ही है, लेकिन इस रैपिड Combustion में बहुत तेज साउंड एनर्जी भी निकलती है। तो यहां पर क्या होता है, कंबस्टिबल सब्सटेंस रैपिडली रिएक्ट्स। देखिए मैंने आपको बोला एक प्रकार का रैपिड Combustion ही है, लेकिन इसके अंदर एक्सप्लोजन होता है, धमाका होता है, साउंड एनर्जी आती है, धमाका बम, reacts with oxygen to produce. देखिए प्रोडक्ट्स तो सारे के सारे निकालेंगे, हीट भी निकालेंगे और लाइट भी निकालेंगे, लेकिन इसमें एक्स्ट्रा क्या है? देखिए साउंड एनर्जी एक्स्ट्रा है, जिससे एक्सप्लोजन हम बोलते हैं इसको, when ignited with external source. तो क्या यहां पर एक्सटर्नल इग्निशन सोर्स चाहिए? हाँ, समझ गए आप, एक्सटर्नल इग्निशन सोर्स चाहिए, हाँ ठीक है बेटा। और हर चीज को है ना रिजिडली फॉलो मत करो, कुछ चीजों पे अपना दिमाग लगाओ, सोचो उन चीजों को, तुम्हें काफी ज्यादा क्यूरियस चीजें मिलेगी, ठीक है। जो भी चीज हम पढ़ रहे हैं कहीं ना कहीं उसका कुछ ना कुछ एक्सेप्शन फिट बैठता ही है, हर चीज में बैठता है बेटा, ठीक है।
तो कंबस्टिबल सब्सटेंस जो होता है मेरे दोस्त, मेरे प्यारे भाई, जैसे ही वो रैपिडली रिएक्ट करता है, यानी एक प्रकार का ये क्या है, रैपिड Combustion ही है, इंस्टेंटेनियस Combustion ही है, तो उसमें क्या होगा, कंबस्टिबल सब्सटेंस ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा, प्रोडक्ट या प्रोडक्ट्स निकालेगा, साथ में हीट, साथ में लाइट, और इसके साथ साथ साउंड एनर्जी निकालेगा। कौन सी एनर्जी? साउंड एनर्जी निकालेगा। तो इससे हम क्या कहेंगे, इससे हम कहेंगे धमाका, एक्सप्लोजन, भम। अरे राजा बेटा करते हो कि नहीं करते हो दिवाली पे, हैं बर्निंग ऑफ फायर क्रैकर्स? ओ भैया बहुत मजा आता है। <laughs> तुम अगर मेरी वीडियो का इंट्रो देखोगे तो वहां पर मैंने हाइड्रोजन गैस का एक्सप्लोजन किया है, उसमें साफ साफ लिखा हुआ है एक्सप्लोजन ऑफ हाइड्रोजन गैस। मेरी इंट्रो को देखना इस बार यूट्यूब पे जाके वापस, इस वीडियो का जो इंट्रो उसमें देखना, इतना बड़ा हाइड्रोजन का गुब्बारा मैंने फुला, उसको वहां पे फोड़ा, भम करके आवाज आती है। भाई साहब ऊपर वाले फ्लोर वाली आंटी डर गई थी धमाका सुन के, गार्ड से कंप्लेन कर दिया कि नीचे धमाका हुआ है। उनको लगा सिलेंडर फट गया है, उनको क्या पता गुब्बारा फटा है हाइड्रोजन का। वो मैंने एक बार फोड़ा, फिर दूसरी बार मेरे को लगा पहली बार अच्छा शूट नहीं हुआ, फिर दूसरी बार फोड़ा, फिर वो लोग आने वाले थे तो मेरे को लगा एक्टिंग तो करनी पड़ेगी, तो फिर एक्टिंग करी हमने, क्योंकि हमारा जो है कुकर फट गया था, है ना, वरना सोसाइटी से निकाल देते, है ना। चलो, तो ये बेसिकली क्या है, एक्सप्लोसिव Combustion या एक्सप्लोजन है। क्या यहां पर एक्सटर्नल सोर्स चाहिए? इग्निशन सोर्स बिल्कुल चाहिए। अब तुम फटाका जलाते हो तो पड़े पड़े थोड़ी फटाका फटता है, ले हाँ भाई मैं अभी फटूंगा, है सूतली बम पड़े पड़े फट जाता है, नहीं, माचिस की तिल्ली लगानी पड़ती है, जुमा क्यों भम। तो क्या हुआ, उस कंबस्टिबल सब्सटेंस को ऑक्सीजन मिला तो वो रिएक्ट करता है ऑक्सीजन के साथ और बनाता है प्रोडक्ट्स, साथ में हीट, साथ में लाइट, और बहुत तेज धमाका होता है, साउंड एनर्जी निकलती है। तो ये एक्सप्लोसिव Combustion, ठीक है। Sir can we say we are a form of carbon? बेटा हमारी बॉडी में 18% कार्बन है, उसके अलावा दूसरे एलिमेंट भी तो है। Human body contains 18% of carbon, हमारी बॉडी में 18% कार्बन है, तो 18% कार्बन पे फॉर्म ऑफ कार्बन कैसे कहोगे, 100% थोड़ी है हमारे अंदर, ठीक है। चलो अब समझ में आएगा जनता को, अगर जनता को समझ में आ रहा है तो जनता लगाएगी आए भैया मजा आ गया, ओपी हो गया सुनील भैया, ओपी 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 सुनील भैया ओपी। चलो जल्दी से आए भैया लगा दो, समझ गया ना? हाँ ओपी एकदम बढ़िया बढ़िया, अच्छे बच्चे हमने, बहुत बढ़िया बच्चे ये। आए भैया लगाओ जल्दी से जल्दी से जल्दी से, आए भैया लगाओ, आए आए, हाँ वही वही वही, आए <laughs> आए आए, क्या बात है।
बेटा लाइटनिंग Combustion नहीं है। आपको मस्त बात बताऊं, lightning is a form of plasma, ठीक है। अब प्लाज्मा क्या होती है, कक्षा नौवीं में आना, एक्सपेरिमेंटली घर पे बनाना सिखाऊंगा। क्लास के नाइन्थ क्लास के पेड बच्चों को जो थे उसमें, उनको मैंने ना घर पे बनाना सिखाई थी, नीव टू पॉइंट ओ के बच्चों को घर पे प्लाज्मा बनाना सिखाई थी। माइक्रोवेव ओवन में बन जाती है प्लाज्मा, वही बिजली ऊपर जो कड़क रही है वो घर पे बन जाएगी, ठीक। वो प्लाज्मा है बेटा, धमाका कुछ और होता है वो। अब अभी प्लाज्मा पे तो नहीं जा सकते, पूरा एक घंटा उसी में निकल जाएगा दोस्त। चलो आग के बारे में पढ़ते हैं। आग, introduction to fire and the fire tetrahedron. आग क्या होती है, है एक बात बताओ मेरे को, आग, आग, आग जो है फायर, फायर के साथ क्या है, फायर कंज्यूम्स ऑक्सीजन। भाई आग जलती है तो उसे ऑक्सीजन की जरूरत है, बहुत बढ़िया। आग रिप्रोड्यूस भी करती है, मान लो अगर एक पेड़ में आग लगी तो वो दूसरे में लगाएगा, वो तीसरे में लगाएगा, चौथे में लगाएगा, पांचवें में लगाएगा, रिप्रोड्यूस भी करती है। आग बढ़ती भी है और आग बुझ भी जाती है, मर भी जाती है। ऐसा लग रहा है कि इंसानों की तरह बिहेव कर रही है। इंसान ऑक्सीजन कंज्यूम करते हैं, रिप्रोड्यूस करते हैं, बड़े होते हैं, हम बचपन से बड़े होते हैं धीरे धीरे, फिर हम आखिरी में जाके मर जाते हैं। तो फायर तो जिंदा है। Is fire a living thing? बताओ जल्दी से चैट बॉक्स में बताओ, क्या फायर एक लिविंग थिंग है? तुमको क्या लगता है, क्या फायर एक लिविंग थिंग है? क्या फायर एक जिंदा चीज है? Yes no no yes no yes no yes no yes no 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 yes no yes no yes no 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 yes no yes no. नहीं है। थोड़ा बायो में लेके चलूं क्या? थोड़ा बायो में लेके चलूं? नो। क्यों नो? देखो राजा बेटा, इंपॉर्टेंट कंडीशन समझो। हम किसी भी चीज को लिविंग थिंग कब घोषित करते हैं? मान लो आपने बोला ये चीज जिंदा चीज है, ये चीज लिविंग थिंग है, कब घोषित करोगे? जैसे आग को ऑक्सीजन वो कंज्यूम करती है जलने के लिए, वो रिप्रोड्यूस करती है, एक चीज में आग लगी, दूसरे तीसरे चौथा पांचवा सब में लगाएगी। वो आग जिसमें लगी हुई उसमें ग्रो कर जाएगी, बड़ी हो जाएगी, वो आग बुझ भी जाएगी। तो ये तो इंसानों की तरह बिहेव कर रही है। तो लोग बोलेंगे हाँ, लेकिन ये फायर लिविंग थिंग है? नहीं। क्यों? लिविंग थिंग के पास क्या होता है? लिविंग सेल्स होने चाहिए। फायर में लिविंग सेल्स नहीं होते। Fire does not have them, fire don't have living cells. तो फिर फायर में लिविंग सेल्स नहीं है क्या? नहीं, फायर में लिविंग सेल्स नहीं है, ठीक है। So it is nothing but a chemical reaction. अब इसके बारे में और डेप्थ में अपन आगे चल के जानेंगे, अभी अपने गौर से बाहर चला जाएगा, लेकिन आपको मैंने हल्का हल्का ये आइडिया इतना दे दिया क्योंकि आपके दिमाग में सवाल पॉपअप कर रहा होगा, और सवाल पॉपअप कर रहा है तो बहुत बढ़िया बात है भैया, उस सवाल को डील कर रहे हैं। फायर ऑक्सीजन कंज्यूम करता है, रिप्रोड्यूस करता है, ग्रो करता है, डाई करता है, तो फायर लिविंग थिंग है? नहीं। लिविंग थिंग क्या होती है? जिसमें लिविंग सेल्स होंगे। Fire don't have living cells, it is just a chemical reaction. ठीक, बहुत बढ़िया। आग क्या है तुम्हें समझ में आ गया।
अब फायर टेट्राहेड्रन क्या होता है वो समझो, आ जाओ। फायर ट्रायंगल आज तक सुना है तुमने, टेट्राहेड्रन क्या होता है, ये कौन सी नई कथा गा रहे हो तुम? देखो, किसी भी चीज को जलने के लिए, किसी भी चीज को जलने के लिए तीन चीजों की जरूरत है। पहला फ्यूल, दूसरा ऑक्सीजन और तीसरा हीट एनर्जी। हर एक चीज को बहुत डेप्थ में समझाऊँगा, ध्यान से समझना। सबसे पहला फ्यूल। अब ये फ्यूल क्या होता है, ध्यान से देखो क्या होता है फ्यूल। किसी भी चीज के लिए अगर आप Combustion की बात करते हैं या आग को जलने के लिए तीन चीजों की जरूरत है। चौथी चीज मैं उसके बाद बताऊँगा। पहला फ्यूल, दूसरा आपका ऑक्सीजन और तीसरा हीट एनर्जी। अब ध्यान से सुनना, व्हाट इज फ्यूल. फ्यूल और कुछ नहीं, आपका एक कंबस्टिबल सब्सटेंस है। It is a combustible substance, ठीक है, that reacts with oxygen to produce some product या प्रोडक्ट्स, साथ में हीट और साथ में लाइट एनर्जी। तो हम फ्यूल को कंबस्टिबल सब्सटेंस भी बोल सकते हैं, कंबस्टिबल सब्सटेंस को फ्यूल भी बोल सकते हैं। फ्यूल एक तरीके से कंबस्टिबल सब्सटेंस का एक प्रकार है। तो ऐसी कोई भी चीज जो Combustion शो करती है वो कंबस्टिबल सब्सटेंस है। और फायर को कंटिन्यूड रहने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, आग को कंटिन्यूड रहने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज है फ्यूल। तो फ्यूल क्या है? फ्यूल क्या है? फ्यूल एक कंबस्टिबल सब्सटेंस है जो ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा, प्रोडक्ट या प्रोडक्ट्स बनाएगा, साथ में हीट और लाइट एनर्जी बनाएगा। बहुत बढ़िया। अब देखिए इसमें एक इंपॉर्टेंट कंडीशन भी आएगी, वो क्या है, ध्यान से इस कंडीशन को ध्यान से देखना। To start combustion, to start combustion except spontaneous external ignition source is required. किसी भी प्रकार का Combustion अगर हो रहा है तो वहाँ पर आपको इस फ्यूल को जलाने के लिए एक्सटर्नल सोर्स ऑफ इग्निशन देना पड़ेगा। अगर मुझे इस फ्यूल को, ये पेपर मेरा कंबस्टिबल सब्सटेंस यानी मेरा फ्यूल है, इसे जलाने के लिए एक्सटर्नल सोर्स ऑफ इग्निशन देना पड़ेगा, एक्सेप्ट अगर ये स्पॉन्टेनियस Combustion शो कर रहा है। अब इससे होगा क्या सुनील भैया, इससे होगा क्या? ये इग्निशन टेम्परेचर क्या होता है या एक्सटर्नल सोर्स ऑफ इग्निशन क्या करता है? देखो, स्पॉन्टेनियस Combustion में कोई भी चीज अपने आप जल जाती है, आग पकड़ लेती है। लेकिन मानो कि अगर वहाँ पर स्पॉन्टेनियस Combustion ना हो तो ये पेपर है फ्यूल, ये पेपर है फ्यूल, ठीक है। अब क्या ये अपने आप जल रहा है? क्या ये अपने आप जल रहा है? नहीं जल रहा। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको यहाँ पर मैं एक्सटर्नल सोर्स ऑफ इग्निशन से गर्म कर रहा हूँ। क्या कर रहा हूँ? गर्म कर रहा हूँ। मैं क्या कर रहा हूँ? गर्म कर रहा हूँ इसको। तो यहाँ पर मैं इसे गर्म क्यों कर रहा हूँ? ताकि ये जलने लगे। तो यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट पैरामीटर आ जाता है मेरे दोस्तों, जिसे हम क्या कहते हैं, this external source increases the temperature to और अबव द इग्निशन टेम्परेचर। तो ये एक्सटर्नल सोर्स ऑफ इग्निशन क्या कर रहा है कि इस पर्टिकुलर सब्सटेंस के टेम्परेचर को, तापमान को इग्निशन टेम्परेचर तक या उसके ऊपर लेके जा रहा है। इसमें पड़े पड़े आग नहीं लग रही थी, ये बेसिकली आपका फ्यूल है, कंबस्टिबल सब्सटेंस है। इसके लिए मैंने एक्सटर्नल सोर्स ऑफ इग्निशन से इसको जलाना स्टार्ट किया। अब मेरे इस जलाने से क्या होगा कि इस पर्टिकुलर कप का जो टेम्परेचर है इसके इग्निशन टेम्परेचर तक या इसके ऊपर तक जा सकता है। तो इग्निशन टेम्परेचर क्या है, हैं? इग्निशन टेम्परेचर क्या है, क्या है ये? आओ ध्यान से देखना धीरे धीरे। क्या है इग्निशन टेम्परेचर? इग्निशन टेम्परेचर क्या है? मिनिमम टेम्परेचर एट और अबव। मिनिमम टेम्परेचर यानी वो मिनिमम तापमान जिसके ऊपर या जिसके अबव एक सब्सटेंस कैचेस फायर, इसको क्या बोलते हैं? इग्निशन टेम्परेचर। जैसे मान लीजिए ये मेरे पास पेपर का कप था, ये बेसिकली मेरा फ्यूल है जो बेसिकली जलने वाला है, लेकिन इसको जलाने के लिए मुझे ये लाइटर की जरूरत पड़ी जहाँ से मैंने इसके टेम्परेचर को बढ़ाया। अब मैंने इसके टेम्परेचर को कहाँ तक बढ़ाया? अगर मैंने इसके टेम्परेचर को इसके इग्निशन टेम्परेचर तक बढ़ाया या इसके ऊपर बढ़ा दिया, मान लो इसको जलने के लिए 60 डिग्री सेल्सियस चाहिए, मैंने यहाँ तक ले आया, या मान लो 200 डिग्री सेल्सियस चाहिए, मैं ले आया। अब जैसे ही इसका टेम्परेचर जो है 200 डिग्री सेल्सियस पहुँच गया, यानी इसके इग्निशन टेम्परेचर पे पहुँच गया, या 100 पर चला गया, आग लग गई, ठीक है, तो वो मिनिमम टेम्परेचर जिस पर या जिसके ऊपर एक पर्टिकुलर सब्सटेंस यानी आपका कंबस्टिबल सब्सटेंस जो है वो बेसिकली आग पकड़ लेगा, इसे हम कहते हैं इग्निशन टेम्परेचर। अब इग्निशन टेम्परेचर हर सब्सटेंस का डिफरेंट फॉर डिफरेंट सब्सटेंसेस।
कोई चीज जल्दी जलती है, कोई चीज देर से जलती है। अब मान लीजिए मुझे अगर दारू को जलाना है, अल्कोहल को जलाना है, फटाफट से जल जाएगी। पेट्रोल जलाना है, फटाफट जल जाएगा। मान लीजिए मुझे मैग्नीशियम रिबन जलानी है, इसमें मेरे को जलाने में समय लगेगा। जैसे मान लीजिए अब मैं यहां पर लेता हूं कपूर लेता हूं तुम्हारे सामने, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल ध्यान से देखना, ये लेता हूं कपूर, यहां पे इसमें कपूर है और मैंने इसको ऐसे जलाया, ठीक है, ये देखो, ये जलाया, आग लग गई, जलाते ही आग लग गई, जलाते आग लग गई। हाँ, अब ये मैग्नीशियम रिबन को जलाऊंगा तो जलाते ही आग नहीं लगेगी, ये देखो, तो इसका इग्निशन टेम्परेचर डेफिनेटली इससे कई गुना ज्यादा है। तो बेटा वो मिनिमम टेम्परेचर, वो मिनिमम टेम्परेचर जिसके ऊपर, वो मिनिमम टेम्परेचर या तो आप वो अटेन कर लो या उसके ऊपर चले जाओ, तो ये सब्सटेंस आग पकड़ लेगा, इसे इग्निशन टेम्परेचर कहते हैं, ठीक है। अब यहां पर एक और इंपॉर्टेंट बात सुनील भैया बता दीजिए, क्या? The substances which have very low ignition temperature are called inflammable substances. कुछ ऐसे सब्सटेंस होते हैं जिनका इग्निशन टेम्परेचर बहुत कम होता है, हल्का आग लगे धुम करके आग पकड़ लेंगे जल्दी से, इनफ्लेमेबल है ये, इनफ्लेमेबल है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपका पेट्रोल, केरोसिन, डीजल, ठीक है ना, एलपीजी, भाई साहब हल्का सा आग लगाओ भम करके जल जाएंगे। इनका इग्निशन टेम्परेचर इतना कम है, हल्का तुमने आग दिया झम करके जलने लगेंगे, बोले हाँ भाई साहब हम जलेंगे, अभी देखो तुम कैसे जलते हैं। तो ये सब्सटेंसेस रैपिड combustion शो करते हैं, मतलब इनका इग्निशन टेम्परेचर इतना कम है, तुमने हल्की सी इनको उंगली करी फटाफट जल जाएंगे। एक है तुम्हारे रिश्तेदार स्पॉन्टेनियस Combustion, अपने आप जल रहे, और एक आते हैं फॉर एग्जाम्पल कुछ ऐसे दोस्त जो रैपिड Combustion शो करते हैं, तुम्हारे से जलते हैं, तुमने हल्की उंगली करी बम जल जाएंगे, बस खत्म। तो यह है इनफ्लेमेबल सब्सटेंसेस, इनका इग्निशन टेम्परेचर इतना लो होता है, तुमने हल्का जलाया फटाक जल जाएंगे, समझ गए जी भैया। अब इग्निशन टेम्परेचर का एक इंपॉर्टेंट रूल मैं तुमको समझाता हूं, देखो बहुत बढ़िया चीज है, इग्निशन टेम्परेचर से रिलेटेड एक एक्सपेरिमेंट करेंगे, थोड़ा इसको साफ कर लेता हूं। अब यहां पर फटाफट से देखना, इग्निशन टेम्परेचर से रिलेटेड एक एक्सपेरिमेंट मैं तुमको करके दिखाता हूं, ध्यान से इसको देखना फटाफट से, ठीक है दोस्त। अब आ जाओ, इग्निशन टेम्परेचर से रिलेटेड एक्सपेरिमेंट कर रहा हूं। देखिए काफी सारी चीजें मैंने जला दी है, तो ये थोड़ा सा अनऑर्गेनाइज्ड है, बट ठीक है, हम कोशिश करेंगे कि आपको समझा पाए। चलो बेटा हट जाओ, ठीक है बेटा। देखो अब सबसे पहली चीज यहां क्या कर रहा हूं मैं, इसमें पानी डाल रहा हूं, ठीक है।
ध्यान से देखना, इसमें पानी डाल दिया, ठीक है, इसमें पानी है, ये खाली है, ये लिया, जलाया। देखो ये है फ्यूल, क्या है बेटा? फ्यूल। इसको दे रहा हूं मैं एक्सटर्नल सोर्स ऑफ इग्निशन। इसको जैसे ही मैं हीट करूंगा तो मैं इसके तापमान को यहां से हीट कर रहा हूं तो टेम्परेचर बढ़ेगा, तो मैं इसके तापमान को या मैं इसको वो टेम्परेचर प्रोवाइड कर रहा हूं जिसपे ये आग पकड़ ले। मैं इसको गर्म कर कर वो टेम्परेचर प्रोवाइड कर रहा हूं जिस पर ये आग पकड़ ले, यानी इसके इग्निशन टेम्परेचर तक जैसे ही यहां पर टेम्परेचर पहुंच जाएगा आग पकड़ लेगा। ये देखो, अब जैसे मैंने हीट किया, ये टेम्परेचर इसके इग्निशन टेम्परेचर से ज्यादा भी हो सकता है और उतना भी हो सकता है, उतना भी पहुंच गया तो आग पकड़ लेगा। मान लो इग्निशन टेम्परेचर 200 है, तुमने 210 दे दिया, आग ले लेगा। तुमने 200 है 200 दे दिया तब भी आग ले लेगा। ये लग गई आग, ठीक है, इसमें आग लग गई। ये सेम पेपर का कप है, जला दिया, देखो, देख लो, जल रहा है, जल रहा है क्या? जला क्या? जला? मुझे तो नहीं लग रहा जल रहा है। जल रहा है क्या? अरे जल रहा है क्या? नहीं, पानी गर्म हो गया उल्टा अंदर, पानी गर्म हो गया मस्त वाला, ठीक है। यहां पे ऐसा क्या हुआ? फ्यूल वही था, ignition source, external ignition source. क्या ये इतने टेम्परेचर को अटेन नहीं कर पा रहा कि पेपर में आग लग जाए? नहीं सुनील भैया, नहीं अटेन कर पा रहा। क्यों अटेन नहीं कर पा रहा? आइए हम समझाते हैं राजा बेटा, आइए हम समझाते हैं राजा बेटा। चलो ठीक है, यस बेटा, इनफ्लेमेबल सब्सटेंसेस में रैपिड Combustion आपका होता है और उनके अंदर स्पॉन्टेनियस Combustion भी आपका हो सकता है। जो इनफ्लेमेबल सब्सटेंसेस आपके होते हैं उनके अंदर रैपिड Combustion भी हो सकता है and at the same time उनके अंदर बेसिकली आपका स्पॉन्टेनियस Combustion भी हो सकता है। स्पॉन्टेनियस Combustion किसी चीज में क्यों हो रहा है? क्योंकि उसका इग्निशन टेम्परेचर बहुत कम है। तो कोई भी चीज अगर आपकी इनफ्लेमेबल आप तब घोषित करते हैं जब उसका इग्निशन टेम्परेचर बहुत कम हो। जैसे वो रैपिड भी शो कर सकता है, वो स्पॉन्टेनियस भी शो कर सकता है, ठीक है, समझ रहे हैं? और कुछ केसेस में मान लीजिए जैसे कि आपका, आ, सोडियम ही है, तो कभी-कभी जब वो जलता है तो धमाका भी कर देता है, धमाका भी कर देता है, तो एक्सप्लोसिव Combustion भी हो सकता है कुछ केसेस में। इसीलिए कहता हूं सोचो, सोचना बहुत जरूरी है, ठीक है। चलिए अब ये पेपर कप वाला आपको और डिटेल में भी मैं बताऊंगा, जब मैं बाकी कंडीशन समझाऊंगा तो आपको ये समझ में आएगा पेपर में आग क्यों नहीं लगी। तो इस क्यूरियोसिटी को सिर्फ 2 मिनट और होल्ड करके रखना जरूरी है, सिर्फ 2 मिनट और होल्ड करके रखना ये जरूरी है। चलो तो यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या थी? सबसे पहली चीज थी सुनील भैया फ्यूल। जलने के लिए फ्यूल की जरूरत है, यह हमें समझ में आ गया। दूसरी चीज क्या है? दूसरी चीज है आपकी ऑक्सीजन। अब ये क्या है बेटा? ये क्या है बेटा? ऑक्सीजन। ऑक्सीजन क्या होती है? ऑक्सीजन इज नॉट कंबस्टिबल, यानी ये जलती नहीं है, डोंट शो combustion. याद रखना बेटा, ऑक्सीजन खुद नहीं जलती है, इट डोंट शो combustion. अरे भाई साहब बहुत सही, but it is a supporter of combustion. क्या मतलब है? तुमको ऑक्सीजन जैसा बनना है। ऑक्सीजन क्या है? जलती नहीं, ये खुद नहीं जलती है, क्या करती है? जलाती है। तो हमें क्या करना है? हम जलेंगे नहीं, हम जला देंगे। समझ रहे हो? हमें किसी से नहीं जलना, किसी से जेलसी नहीं है। हम तो क्या है? हम तो ऑक्सीजन है, हम खुद नहीं जलते, हम सामने वाले को जलाते हैं। हर चीज के जलने के लिए ऑक्सीजन का होना जरूरी है। बट अगेन आपको आगे चल के कुछ केसेस ऐसे मिलेंगे जहां ऑक्सीजन के बिना भी कोई चीज जल रही होगी। ठीक है, ठीक है, समझ में आया क्या दोस्त? समझ में आया क्या? समझ में आया क्या? ठीक है, तो मेरे दोस्त मैंने आपको क्या बोला? Oxygen is not combustible but a supporter of combustion. किसी भी चीज को अगर जलना है, फायर की अगर हम बात करें तो पहला तो हमें क्या चाहिए भाई? फ्यूल चाहिए। फ्यूल किसके प्रेजेंस में जलेगा? ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जलेगा। किसकी प्रेजेंस में जलेगा? ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जलेगा। फ्यूल बर्न्स इन प्रेजेंस, या आप कह सकते हैं fuel shows combustion in the presence of, in the presence of oxygen. ठीक है, शॉर्ट में लिख दिया मैंने, fuel burns in the presence of oxygen. अरे किसकी प्रेजेंस में जलेगा? ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जलेगा। तो इट इज नॉट कंबस्टिबल, यानी खुद combustion शो नहीं करती है, दूसरों के जलने में मदद करती है। ओपी है ना ऑक्सीजन, हाँ तो तुमको ऑक्सीजन जैसा बनना है, समझ रहे हो? खुद नहीं जलना, दूसरों को जलाना है। क्या बात है भैया, मजा ही आ रहा, ओपी ओपी हो जा रहा एकदम, ओपी ओपी सुनील भैया ओपी ओपी, मजा आ रहा। पहला चाहिए फ्यूल, दूसरा चाहिए ऑक्सीजन, तीसरा चाहिए हीटवा। हीटवा क्यों चाहिए बेटा? हीटवा क्यों चाहिए? अभी तो बताया हीटवा क्यों चाहिए।
इसको हीट एनर्जी क्यों चाहिए थी? ताकि इसके इग्निशन टेम्परेचर तक पहुँच सके। अरे इसको इग्निशन टेम्परेचर तक पहुँचाने के लिए हीट एनर्जी का जरूरत है कि नहीं है? इसको मैं गर्म क्यों कर रहा है? ये मेरा फ्यूल हवा में है ऑक्सीजन, ये मेरा फ्यूल हवा में है ऑक्सीजन, ये मेरा फ्यूल हवा में है ऑक्सीजन। तो मैं इसको गर्म क्यों कर रहा है एक्सटर्नल सोर्स ऑफ इग्निशन से? ताकि मैं इसके तापमान को इसके इग्निशन टेम्परेचर तक लेकर जा सकूँ या इसके ऊपर लेकर जा सकूँ तो ये जले। समझे राजा बेटा? हाँ जी भैया। तो हीट एनर्जी क्या करती है? हीट एनर्जी क्या करती है? The heat energy raises the temperature और तापमान टू और अबव, यानी जितना इग्निशन टेम्परेचर चाहिए, यानी वो मिनिमम तापमान जिस पर कोई चीज आग पकड़ ले। तो ये हीट एनर्जी उस पर्टिकुलर फ्यूल के टेम्परेचर को कहां तक लेकर जाती है? इग्निशन टेम्परेचर तक लेकर जाती है। एंड हेंस, ये दूसरा पार्ट है, hence makes the fire self sustaining. अब ये लोगों को समझ में नहीं आता है। इस डेफिनेशन के दो पार्ट है, ये तो है पार्ट नंबर वन, ये है पार्ट नंबर वन, ये है पार्ट नंबर टू। अब ये क्या है समझना, समझना। फ्यूल ये था, ये था, हवा में ऑक्सीजन थी, इसको जलाने के लिए मैंने एक्सटर्नल सोर्स ऑफ इग्निशन लिया, इसको हीट एनर्जी प्रोवाइड करी ताकि मैं इसके तापमान को या तो इग्निशन टेम्परेचर तक या इसके ऊपर तक लेकर जा सकूँ। मैं पेपर के तापमान को या तो इग्निशन टेम्परेचर तक या उसके ऊपर तक लेकर जा सकूँ ताकि ये आग पकड़ ले। ठीक है, तो पहला पॉइंट तो यही लिखा है, the heat energy raises the temperature to और अबव द इग्निशन टेम्परेचर। अगली चीज हमें समझने में दिक्कत है, makes the fire self sustaining. समझना, समझना। ये मान लो मेरे पास क्या है, एक पेपर कप है। कंसेप्ट के डेप्थ में लेके जा रहा हूँ राजा बेटा, ध्यान से सुनना, ये नहीं है किताब के अंदर, ध्यान से सुनना तभी मजा आएगा। फ्यूल जो जलेगा किसके प्रेजेंस में जलेगा? ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जलेगा, लेकिन फ्यूल को हमें हीट एनर्जी देनी पड़ेगी ताकि हम उसके इग्निशन टेम्परेचर तक पहुँच सकें, और ये वो मिनिमम टेम्परेचर है जिस पर वो आग पकड़ता है। तो आपने एक्सटर्नल सोर्स ऑफ इग्निशन से वहाँ तक टेम्परेचर अटेन करवा लिया।
अब सुनना सुनना सुनील भाई, सुनील भाई, तुमने इनिशियली इसको यहां पर हीट एनर्जी दी फॉर एग्जाम्पल, ठीक है ना। मान लो माचिस से जलाया तो मैंने मैचस्टिक का क्या करवाया, मैचस्टिक को मैंने मैचस्टिक से क्या करवाया, रैपिड Combustion करवाया। भाई माचिस की तीली को जलाया तो माचिस की तीली का क्या हुआ, रैपिड Combustion हुआ। इस रैपिड Combustion से हुआ क्या, जो हीट एनर्जी निकली, heat energy released, heat energy released increases temperature to ignition temperature of paper. मेरे पॉइंट को समझना राजा बेटा, आपको तभी समझ में आएगा। मैंने क्या किया, पेपर कप को यहां रखा, माचिस की तीली को जलाया और उसके नीचे रखा। माचिस की तीली को जलाया तो ये बेसिकली मेरा किस प्रकार का Combustion है, ये माचिस की तीली ली लेके जलाया, that is basically rapid combustion. अब इसको जैसे ही मैंने, इसको जैसे ही मैंने, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, तुम्हारा जलने का मन नहीं है, ये लो, ये रैपिड Combustion दूसरा शो करे, अरे तुम्हारा भी मन नहीं है, क्यों तुम लोग मन बना के आई हो क्या, जलोगी नहीं है, बता दो मेरे को। हम्म, मन बना के आई हो क्या, तुम्हारी एस्पेन की लकड़ी खराब हो गई क्या? देखो राजा बेटा, जैसे इसको नीचे से हीट किया तो इसने इग्निशन टेम्परेचर तक टेम्परेचर को पहुंचाया, ठीक है, इग्निशन टेम्परेचर तक टेम्परेचर को पहुंचाया। अब मेरे बेटा ये अपने आप जलेगा ना, मेरा पॉइंट ये है कि अब ये पूरा कैसे जल रहा है, मैंने <coughs> स्टार्टिंग में जला, पूरा कैसे जल रहा है, बस हो गया बेटा, इतना नहीं जलना। चलो पॉइंट आप समझना कि मैंने मैचस्टिक से रैपिड Combustion करवाया, इससे जो हीट एनर्जी निकली इसने पेपर के इग्निशन टेम्परेचर तक टेम्परेचर को पहुंचाया और ये जला। अब आप देखना, अब आप देखना होगा क्या, पेपर कैचेस फायर, सुनना मेरे राजा बेटा, पेपर कप कैचेस फायर, हाँ पेपर कप कैचेस फायर, यानी ये Combustion शो करेगा, आग लग गई है Combustion शो करेगा, हाँ। अब ये क्या बनाएगा, पेपर क्या बनाएगा, प्रोडक्ट बनाएगा, साथ में क्या निकालेगा, हीट, और साथ में क्या निकालेगा, लाइट। अब यहां से जो हीट एनर्जी निकलेगी further raises the temperature of, further raises the temperature, further raises the temperature to ignition temperature, and यहां वाले पार्ट को मैंने जलाना स्टार्ट किया, यहां वाले पार्ट को जैसे ही मैंने जलाया तो इससे प्रोडक्ट बने, हीट और लाइट एनर्जी निकली। अब जो हीट निकलेगी वो क्या करेगी, फर्दर आगे वाले पेपर को, यहां वाले पेपर को जलाएगी, फिर हीट निकलेगी, फिर आगे वाले पेपर को जलाएगी, फिर हीट निकलेगी, फिर आगे वाले पेपर को जलाएगी, फिर हीट निकलेगी, फिर आगे वाले पेपर को निकालेगी। यानी मैंने तो बस एक बार आग लगाई, अब वो आग अपने आप जलती जा रही है, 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 पूरा पेपर जल जाएगा। तो मैंने बस एक बार हीट एनर्जी दी थी, उसके बाद ये पेपर जब जलने लगा तो इसने अपने अंदर से हीट एनर्जी निकाली और वो फर्दर पूरे पूरे पेपर को खा जाएगी, पूरे पेपर में आग लग जाएगी। समझे? तो हीट एनर्जी जो तुमने दी रेजेस द टेम्परेचर टू और अबव द इग्निशन टेम्परेचर। ये हीट एनर्जी तुमने कहां से दी, है ना, एक्सटर्नल सोर्स ऑफ इग्निशन से दी, एक्सटर्नल सोर्स ऑफ इग्निशन से दी। लेकिन उसके बाद क्या होता है सुनील भैया, उसके बाद जो हीट एनर्जी पेपर के जलने से निकल रही है वो क्या करती है, raises the temperature to ignition temperature and rest of the paper catches fire. इसका मतलब क्या है, फायर इज सेल्फ सस्टेनिंग, यानी अब अपने आप जल रही है। समझ रहे हो? जैसे टीचर का काम होता है बच्चे को रास्ता दिखाना, उसके बाद बच्चे का काम है खुद सेल्फ सस्टेन होकर चलते रहना। ऐसे ही एक बार आग लगाई, उसके बाद खुद से चलती रहेगी। समझ में आ गई बात? समझा पा रहा हूं? अरे पूरा पेपर का कप कैसे जलता है? तुमने तो यहां आग लगाई थी ना, यहां कैसे पहुंची आग? क्योंकि तुमने यहां आग लगाई। मैचस्टिक का सबसे पहले तुमने रैपिड Combustion करवाया, किसका? मैचस्टिक का रैपिड Combustion कराया, माचिस की तीली लगाई। माचिस की तीली लगाने से जो हीट रिलीज हुई, भाई माचिस की तीली जल रही है, हीट एनर्जी निकली, वो हीट एनर्जी इस पेपर के इग्निशन टेम्परेचर तक तापमान पहुंचाएगी, इसमें आग लगेगी, आग लगेगी तो प्रोडक्ट साथ में हीट और लाइट निकालेगा। अब यहां से जो हीट एनर्जी निकल रही है वो फर्दर आगे वाले पेपर के टेम्परेचर को इग्निशन टेम्परेचर तक लेके जाएगी, आग लगेगी, फिर फर्दर हीट एनर्जी निकलेगी, फिर फर्दर हीट निकलेगी, ऐसे करते करते पूरा पेपर जल जाएगा। समझ में आया जी भैया? तो ये जादू है आपका हीट एनर्जी का। तो सुनील भैया आप क्या कहना चाहते हो? मैं इस प्रोसेस को इसीलिए क्या कहता हूं, मैं इस प्रोसेस को कहता हूं ये प्रोसेस एक चेन रिएक्शन है। तुमने एक बार उंगली करी पूरी चीज जल जाएगी। तुमने एक बार इस फ्यूल को ऑक्सीजन की प्रेजेंस में हीट एनर्जी दी, उसके बाद बेटा क्या होगा, चेन रिएक्शन होगी, क्योंकि ये फ्यूल को ऑक्सीजन की प्रेजेंस में हीट एनर्जी दी, इग्निशन टेम्परेचर तक तापमान पहुँचा, जलने लगेगा। अब जलेगा तो प्रोडक्ट और हीट एनर्जी निकालेगा, हीट एनर्जी फिर इसके टेम्परेचर को इग्निशन टेम्परेचर तक लेके जाएगी, फिर जलेगा, फिर ये हीट एनर्जी निकलेगी, फिर ऐसे कंटिन्यूअसली जलता रहेगा, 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 जलता रहेगा। चेन रिएक्शन बोलते हैं। अपने आप कर रहा है अभी, अपने आप जल रहा है। इसे कहते हैं फायर टेट्राहेड्रन। एक दो तीन चार, चार चीजें होती है इसमें। पहला फ्यूल जो जलता है, किसकी प्रेजेंस में जलता है? ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जलता है। तीसरा हीट एनर्जी, पहले हीट एनर्जी हमने दी, स्पॉन्टेनियस Combustion में नहीं देनी पड़ती है, रैपिड और एक्सप्लोसिव Combustion में देनी पड़ती है। तो ये जो हीट है, जैसे फॉर एग्जांपल कुछ बच्चों को लग रहा होगा सुनील भैया स्पॉन्टेनियस के लिए बताइए, तो स्पॉन्टेनियस Combustion में जो हीट एनर्जी है, external source of ignition, rapid and explosive combustion में हमें देना पड़ता है, और ये वाला in case of spontaneous from surroundings, surrounding से स्पॉन्टेनियस Combustion में क्या होता है, सराउंडिंग से, जैसे सोडियम को अगर आपने सराउंडिंग में रख दिया तो वहीं से उसका टेम्परेचर जो है इग्निशन टेम्परेचर तक पहुँच जाएगा और वो आग पकड़ लेगा, ठीक है ना। लेकिन अगर रैपिड और एक्सप्लोसिव है तो आपको एक्सटर्नल सोर्स ऑफ इग्निशन देना पड़ेगा। जैसे इसको जलाने के लिए मुझे माचिस की तीली देनी पड़ी थी। समझ में आ गया मेरी बात? जी भैया, ठीक है जी भैया। अब आ जाओ फटाफट से इस कंसेप्ट के ऊपर। अब देखो for example, for example, for example अगर तुम तीन केसेस में आग बुझा सकते हो। पहला, अगर तुम फ्यूल हटा दोगे, रिमूवल ऑफ फ्यूल, तो आग बुझ जाएगी। इस प्रिंसिपल का नाम है स्टारवेशन, भूखमरी की तरह। अगर तुम्हें आग बुझानी है तुम फ्यूल का हटा दो, आग बुझ जाएगी। अगर तुम्हें आग बुझानी है तो तुम रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन कर दो, इसे स्मॉदरिंग कहते हैं। अगर तुम्हें रिमूवल ऑफ हीट एनर्जी, या आप ऐसे कह सकते हैं टेम्परेचर को रिड्यूस कर दीजिए, तो इसे कहते हैं कूलिंग। कूलिंग में क्या होता है? Temperature reduced below ignition temperature. समझ में आ गई मेरी बात? जी भैया। तो अगर आग बुझानी है तो तीन चीजें करनी है, या तो फ्यूल हटाइए, स्टारवेशन, या आप बेसिकली ऑक्सीजन को भगाइए, that is basically known as smothering, या बेसिकली आप क्या कर दीजिए, temperature reduced below the ignition temperature, temperature of fuel लिख देता हूँ, फ्यूल के टेम्परेचर को आप इग्निशन टेम्परेचर के नीचे ले आइए, ठीक है। क्या करना है, temperature of fuel Temperature of fuel should be reduced below the ignition temperature. तो या तो आप टेम्परेचर को इग्निशन टेम्परेचर से नीचे ले आइए तो आग बुझ जाएगी, या फ्यूल को हटा दीजिए, या बेसिकली ऑक्सीजन को हटा दीजिए। तो इन तीनों केसेस की मदद से, इन तीनों प्रिंसिपल्स की मदद से आग बुझ सकती है। ठीक है जी भैया, चलिए एक सेकंड, चलो अब देखो ncert का ही सवाल है, आपसे पूछते हैं, एक्सप्लेन द इंपॉर्टेंस और necessity of oxygen for combustion through the given image. सोचिए अगर ये तीनों इमेजेस आपके सामने हो तो यहां पर ऑक्सीजन की क्या इंपॉर्टेंस है चीजों के जलने के लिए। देखिए अगर मैं यहां पर केस ए को एनालाइज करता हूं, थोड़ा सा जल्दी करना पड़ेगा हमें, अगला सेशन भी हमारा यहां पे। तो अगर मैं यहां पर पहले केस को एनालाइज करूं, फिर दूसरे फिर तीसरे केस को, तो ध्यान से देखना पहले केस में क्या है। पहले केस में यहां पर दो वुडन ब्लॉक रखे हैं, इसके ऊपर एक ऐसे कांच का ब्लॉक रखा है और नीचे कैंडल रखी है, बीच में ऐसे बीच में कैंडल रखी है, और यहां पर ये कांच का एक फ्रेम रखा हुआ है सिलेंड्रिकल फॉर्म में दो वुडन ब्लॉक्स के ऊपर। तो इस केस में क्या होगा, यहां से भरपूर मात्रा में ऑक्सीजन जो है हवा से वो अंदर जाएगी, ठीक है, है ना। तो ये बढ़िया तरीके से क्या है, ऑक्सीजन बढ़िया तरीके से अंदर जा रही है, तो ये जलेगा। तो पहले केस में क्या होगा, कैंडल विल बर्न, ठीक है, यहां पर क्या है, प्रॉपर अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन है। दूसरा, आप ये दोनों ब्लॉक निकाल दीजिए, ये जो दोनों ब्लॉक है ना, ये दोनों ऐसे ब्लॉक है, इसके ऊपर ये रखी हुई है। अब ये दोनों ब्लॉक हटा दिए तो थर्ड करके नीचे रख दिया, अब यहां से कोई ऑक्सीजन नहीं जा सकती, अंदर कोई ऑक्सीजन नहीं जा सकती। तो आपने ऑक्सीजन की जो मात्रा है उसको थोड़ा क्या कर दिया, आपने इसके अंदर ऑक्सीजन का अमाउंट कम कर दिया। तो बी वाले पार्ट में क्या हो जाएगा, candle flame will flicker, candle flame will flicker. Flicker का मतलब होता है कि वो ऐसे झपक रही है, will flicker because of lack of oxygen, क्योंकि यहां पे नीचे से अब हवा नहीं जा पा रही है तो ऐसे Flame झपकने लग रही है। मैंने आपको बोला किसी भी चीज को जलने के लिए ऑक्सीजन का जरूरी होना है, मतलब ऑक्सीजन होगी तो वो चीज जलेगी, ठीक है। अब यहां पर क्या हो गया सुनील भैया, लैक ऑफ ऑक्सीजन हो गया है, तो Flame ऐसे झपकने लगेगी, हिलने डुलने लगेगी। तीसरे केस में तुमने क्या कर दिया, यहां से बंद कर दिया, ऐसे खोखा लगा दिया, तो ये क्या करेगी, जो Flame है अंदर, कैंडल की Flame क्या करेगी, कैंडल Flame या candle will burn till entire oxygen is used for combustion. ये तब तक जलेगी जब तक इसके अंदर जो ऑक्सीजन, क्योंकि कुछ हवा तो इसके अंदर है, तो जितनी ऑक्सीजन इसके अंदर है ये इसको यूज अप कर लेगी और जल जाएगी। उसके बाद क्या हो जाएगी, बुझ जाएगी। Candle will burn until entire oxygen is used for combustion and then it will flicker, finally it will extinguish. यानी फाइनली क्या हो जाएगी, ये बुझ जाएगी। क्या हो जाएगी, बुझ जाएगी। तो पहले केस में क्योंकि प्रॉपर अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन है ये बढ़िया से जलेगी। दूसरे केस में आपने ये ब्लॉक्स हटा दिए जिसके ऊपर ये पड़ी थी, तो नीचे से ऑक्सीजन आ पा रही थी, अभी हटा दिए, नीचे रख दिया आपने, अब यहाँ से ऑक्सीजन नहीं आ पा रही, सिर्फ यहाँ से आ रही है। तो यहाँ पे क्या होगा, candle flame will flicker because of lack of oxygen, ऐसे फ्लिकर करने लगेगी और साथ ही साथ ये क्या करेगी, धुआँ निकालेगी। It, it will produce smoke as well. मैं आपको अभी बताऊँगा स्मोक क्या होता है। It will produce smoke as well, ठीक है। ये ऐसे धुआँ निकालेगी अपने अंदर से, स्मोक भी निकालेगी, धुआँ निकलेगा। और तीसरे केस में तो बुझ ही जाएगी, अंदर जितनी ऑक्सीजन है पहले उसको यूज करेगी, उसके बाद खत्म, बुझ जाएगी। तो इससे ये पता चलता है कि oxygen is necessary for combustion, oxygen is necessary for combustion. समझ में आ गई मेरी बात? जी भैया। चलिए फटाफट से आगे चलते हैं सवाल के ऊपर। चलो फटाफट से बता दो, समझ में आ रहा है क्या? आए भैया का नारा लगा दो चैट बॉक्स के अंदर। अब चलो, अभी बहुत सारी चीजें पढ़नी है, समय कम है, जल्दी से लगा दो। पोल देंगे, पोल देंगे, पोल देंगे, फटाफट से देंगे, फटाफट से आ जाओ, जल्दी से आ जाओ, टाइम कम है, समय कम है, जल्दी से आ जाइए, फटाफट से आ जाइए। ओपी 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 ओपी, आए भैया, आए भैया, आए भैया, ओपी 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 ओपी, आए भैया, आए भैया, आए भैया, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, बहुत बढ़िया, ठीक है। चलिए सो अब कुछ प्रैक्टिस से सवाल करेंगे। सबसे पहली चीज, which among the following fires can't be extinguished by water? इनमें से कौन सी फायर हम पानी से नहीं बुझा सकते? अब यहाँ पर मैंने इस डिस्कशन को ncert लेवल पे रखने की कोशिश करी है, ज्यादा एडवांस लेवल पर मैं नहीं लेकर गया हूँ, ठीक है, जल्दी से बताएँगे। Which among the following fires can't be extinguished by water? Last time मैंने काफी एडवांस में इस, अ, डिस्कशन को रखा था, एडवांस लेवल पे, लेकिन इस बार हम नहीं लेकर जा रहे हैं क्योंकि बच्चे कहते हैं सर हमारे स्कूल में पूछा ही नहीं जाता, आप इतना ऊपर क्यों लेके जाते हो।
Which among the following fires can't be extinguished by water? यानी जिसको आप पानी से नहीं बुझा सकते। ठीक है बेटा, चलो, क्या बात है, सारे के सारे सही, क्या बात है। दिव्यांश सिंह, दिव्यांश शुक्ला सिंह, विवेक, अविनाश, मनीषा, सौरभ, काजू स्टेटस, आलोक, अंकिता, साकिब एंड आयुष, क्या बात है, सौ परसेंट बच्चे सही, अपने सारे बच्चे ओपी है भैया, ये तो खतरनाक ओपी चीज हो गई, सौ के सौ परसेंट बच्चे सही, क्या बात है, क्या बात है, ओपी, मजा आ गया दोस्त, मजा आ गया दोस्त, क्या बात है। फायर ड्यू टू ऑयल, अब मैं आपको रीजन समझाता हूं ऐसा क्यों है। सबसे पहला, अगर आपके पेपर में आग लगती है पानी को उड़ाइए, पानी में आग लगती है पानी उड़ाइए, कपड़ों में आग लगती है पानी उड़ाइए, तेल में आग लगी पानी उड़ाओगे कोई मतलब नहीं होगा। क्यों, मैं आपको बताता हूं। प्रॉब्लम क्या है, मान लीजिए ऑयल में आग लगी, आपने पानी डाला, कोई मतलब है नहीं। पॉइंट ये है कि यहां पर क्या होगा, आपको ये पता है घनत्व जो है, डेंसिटी, वो किसकी ज्यादा है, density of oil is lesser than that of water, पता है ना। डेंसिटी का मतलब होता है घनत्व। तो पानी और ऑयल अगर हम बात करें तो पानी नीचे चला जाएगा, ऑयल ऊपर ही रहता है। डेंसिटी का मैं तो तेल तैरता है, तो क्या हो जाएगा, fire in oil will be continued as it floats on water. अरे ये पानी के ऊपर तैरता रहेगा ना दोस्त, ये पानी के ऊपर तैरता रहेगा, ये पानी के ऊपर तैरता रहेगा तो इसमें आग कंटिन्यूड रहेगी। तो अगर मान लीजिए किसी तेल में आग लगी और तुमने पानी डाला तो कोई मतलब नहीं है, उल्टा आग बढ़ जाएगी, उल्टा आग बढ़ेगी और फैलेगी, ठीक है ना। Fire in oil will be continued as it floats on water. इससे और बेसिकली होता क्या है, फायर वर्सेंस, और उल्टा तुम्हारी आग चार गुना बढ़ जाएगी, फैल जाएगी, फैल बिल्कुल रूम और कमरों में फैल जाएगी। मान लो घर में कुकिंग ऑयल में आग लगी, तुमने पानी डाला, उछल के पूरे रूम में फैल जाएगी। ध्यान रखना, मत करना ऐसा, मत करना ऐसा। पेपर, वुड और क्लोथ्स अगर इनमें आग लगती है तो पानी कैसे बुझाता है? देखिए पानी दो प्रिंसिपल्स का इस्तेमाल करता है। आप यहां पे पानी यूज कर सकते हैं, पानी यूज कर सकते हैं, पानी यूज कर सकते हैं। पानी कैसे आग बुझाता है मैं बताता हूं। मान लीजिए आपके पास ये लकड़ी है, ये लकड़ी कैसे बनाई है मैंने, देख रहे हो तुम, लकड़ी नहीं बनाई अच्छी सी। ये मान लो कि भैया ये ऐसे लकड़ियां हैं, है ना, ये लकड़ियां हैं और इनमें लगी हुई है आग, इस पे आग लगी है। अब मान लो कि तुमने पानी डाला ऐसे करके दिखा दें क्या, ये देखो ये पेपर, ये पेपर, ये पेपर में आग लगी है क्या? हाँ ये पेपर में आग लगी है ना ये बेटा, ये देखो ये पेपर वाली आग है ना, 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 पेपर वाली आग है। ये देखो राजा बेटा, ये वन टू का फोर, नी फोर टू का one, my name is Lakhan, my name is Lakhan. बुझ गई क्या? हाँ। तुम अभी भी जलोगी क्या? ये लो अब बुझो, बुझ गई? हाँ। बुझ गई क्या? हाँ। अरे बुझ तो गई, लाइटर को गीला कर गई, कोई बात नहीं। चलो अब ये क्यों बुझी सुनील भैया, आप ये बताओ ये क्यों बुझी? अब पानी ने क्या किया होगा? पानी ने दो काम किए होंगे। पहला काम, पहला काम क्या करता है? पहला प्रिंसिपल कौन सा यूज करता है पानी? पानी पहला प्रिंसिपल ये यूज करता है, कूलिंग का प्रिंसिपल यूज करता है। कौन सा प्रिंसिपल? कूलिंग का प्रिंसिपल यूज करता है। जैसे ही तुम उसके ऊपर पानी डालोगे, पानी उसको ठंडा करने की कोशिश करेगा, तो decreases temperature and bring it lower than its ignition temperature, यानी इग्निशन टेम्परेचर से कम टेम्परेचर करने की कोशिश करेगा। तो पहला तो आग बुझ गई कूलिंग प्रिंसिपल की वजह से कि भैया तुमने पानी डाला तो आग बुझ गई, क्योंकि पानी उस पर्टिकुलर फ्यूल का जो इग्निशन टेम्परेचर है उससे नीचे लेके आ जा रहा है, ठीक है ना। So decreases temperature, bring it lower than its ignition temperature. Its का मतलब यहां पर क्या है? फ्यूल के इग्निशन टेम्परेचर से नीचे ले आ रहा है। दूसरा एक और गेम खेलता है पानी। अब पानी को जब आप इसके ऊपर डालोगे तो पानी वाटर वेपर बनेगा, बनेगा कि नहीं बनेगा? हाँ बनेगा। तो वाटर क्या बन जाएगा? Water turns to water vapour when it is sprayed on fire. जब आप आग के ऊपर इसको डालोगे तो आग से जो हीट एनर्जी निकल रही है उससे पानी बेसिकली वाटर वेपर बनने की कोशिश करेगा। अब ये वाटर वेपर क्या करती है? ये वाटर वेपर क्या करती है? वाटर वेपर जो है, यानी जो एच टू ओ है, it displaces oxygen, displaces oxygen from fire, यानी smothering because it is heavier than oxygen. जो वाटर वेपर है, अरे कीप कीप कीप, ये कैंसिल हो जा भाई, तू कीप है भाई, क्या कर रहा है, क्यों क्यों परेशान कर रहा है, इधर आ जा, क्यों परेशान कर रहा है भाई, आ जा। चलो इधर देखो, तो पानी दो तरीके से सुखाता है, मतलब आग को बुझाता है। पहला तो जैसे ही आपने पानी को डाला तो तीन प्रिंसिपल्स है, कूलिंग, स्टारवेशन और स्मॉदरिंग। तो कूलिंग प्रिंसिपल ये कहता है, कौन सा प्रिंसिपल? कूलिंग प्रिंसिपल सुनील भैया ये कहता है हमको कि जो चीज जल रही है, जैसे ही तुमने पानी डाला तो इस पर्टिकुलर चीज के टेम्परेचर को वो लोअर डाउन कर देगी, और कितना लोअर डाउन कर देगी, उसके इग्निशन टेम्परेचर से नीचे ले आएगी, ले आएगी तो चीज बुझ जाएगी। दूसरा पानी क्या करता है, water turns to water vapour because of the heat it is turns to water vapour. जैसे आप इस, आपने इसको आग पे डाला, अब ये वाटर वेपर क्या करती है, ऑक्सीजन को डिस्प्लेस कर देती है, क्योंकि वाटर वेपर होती है एच टू ओ, ये ओ टू से भारी होती है।
ठीक है, अब यहाँ पर आपको ऐसा लगेगा कि सुनील भैया ये इससे भारी कैसे है, इसका वेट और मॉलिक्यूलर मास की अगर हम बात करें तो ये तो बेसिकली इससे ज्यादा नहीं है। ऑक्सीजन का जो मॉलिक्यूलर मास है वो तो बेसिकली क्या है आपका ज्यादा है, है ना, ये 32 हो जाएगा, ये 18 हो जाएगा। बट अगर मैं मास के बेसिस पे बात ना करूँ तो सिर्फ और सिर्फ मैं ये बोलना चाहूँगा ऑक्सीजन को डिस्प्लेस कर देती है। बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन होगा भैया हैवी तो नहीं है, तो ये वाला पॉइंट मैं इसको हटा देता हूँ, ये कंफ्यूजन ना क्रिएट करे, ये आपकी किताब में लिखा हुआ है लेकिन मैं इसको रिमूव कर देता हूँ, ठीक है, ज्यादा कंफ्यूजन ना क्रिएट करे। बस इतना याद रखना कि it displaces oxygen from the fire, that is basically smothering, उसको वहाँ से रिमूव करने की कोशिश करती है, ठीक है। चलो अब देखिए ये दो चीजों की वजह से होता है, ठीक है। अब यहाँ पर आ जाते हैं फटाफट से, आओ आ जाओ। Which among the following is the best extinguisher to extinguish electrical fires? जल्दी से बताएँगे भैया, please don't go in deep, जल्दी से डीप पे मत जाइए, ठीक है, ज्यादा डीप में नहीं जाते हैं। भैया आपने हैवियर वाला कंसेप्ट क्यों बताया? क्योंकि आपकी किताब में लिखा है इसीलिए बताया कि वो गलत है। एच टू ओ वाला कंसेप्ट जो है वो गलत है। एच टू ओ का मास होता है 18 और ऑक्सीजन का मास होता है 32, तो हैवियर कौन है? ऑक्सीजन हैवियर है, बट वो उसको डिस्प्लेस करने में सक्षम है, ठीक है। चलिए, now which among the following is the best extinguisher to extinguish electrical fires? That is basically आपका क्या हो जाएगा? कार्बन डाइऑक्साइड हो जाएगा। अरे भाई रुक जा, आराम से आ जा। Trisha, Shadab, Riddhi Singh, Vivek, hyper rider, good bye, K pop, Shubh, Vinay and Gaurika. अब ध्यान से देखना बेटा मैं क्या बोल रहा हूं। कार्बन डाइऑक्साइड गैस का आप इस्तेमाल करें, इसके बारे में आप जानते नहीं होंगे। Wet chemicals, potassium carbonate, special dry powders में आता है basically sodium carbonate and sodium chloride, ठीक है, इसको बोलते हैं सोडियम कार्बोनेट और यहाँ पर इसको बोलते हैं, ये भी कुछ तरीके के फायर एक्सटिंग्विशर्स हैं, और ये है बेसिकली आपका सोडियम क्लोराइड, ठीक है, ये है पोटेशियम कार्बोनेट, ठीक है। यहाँ पर हम कार्बन डाइऑक्साइड गैस का इस्तेमाल करते हैं। लोग बोलेंगे पानी का इस्तेमाल क्यों नहीं करते? देखिए अगर मान लीजिए पानी का इस्तेमाल करा आपने आग बुझाने के लिए, झटका खा के आदमी मर जाएगा। सबसे पहली बात, पानी को यूज नहीं करना। पानी को यूज करने का पहला reason, can't be used to extinguish, can't be used to extinguish इलेक्ट्रिकल फायर्स, क्योंकि electrical fires as the person, यानी जो आग बुझा रहा है, डाउजिंग द फायर, जो बुझाने की कोशिश कर रहा है, dousing the fire may die, dousing the fire may die due to electrocution. बिजली का झटका खा के मर जाएगा वो इंसान, इसीलिए पानी की तरफ से मत करना दोस्त। इलेक्ट्रोक्यूशन मतलब बिजली का झटका खाएगा और मर जाएगा। मान लो बिजली इलेक्ट्रिकल फायर है, बिजली की वजह से आग लगी और तुमने पानी डाला, पानी डाला, जिसने पानी डाला वही मर जाएगा। क्यों? झटका लगेगा, पानी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेगा, मर जाएगा वो इंसान। दूसरा चीज, आग को और उल्टा बढ़ा दोगे, वर्सेस द फायर। कोशिश भी मत करके देखना, आग चार गुना बढ़ जाएगी, उल्टा काम बिगड़ जाएगा, तो पानी यूज नहीं करना। कार्बन डाइऑक्साइड गैस की यूज करनी है, इसके दो कारण हैं। कार्बन डाइऑक्साइड गैस को यूज करने का सबसे पहला कारण है स्मॉदरिंग। ये क्या करती है, क्या करती है? Smothering displaces oxygen from fire, displaces oxygen from fire. Oxygen को फायर से डिस्प्लेस करने का काम करती है, इसीलिए कार्बन डाइऑक्साइड गैस का इस्तेमाल करते हैं। और दूसरा, ये बेसिकली कूलिंग प्रिंसिपल पे भी काम करती है। अब जिस सिलेंडर में आप इसको भरकर लाते हैं, ये लिक्विड फॉर्मेट में होती है, तो जैसे ही आप इसको डालते हैं तो ये काफी ज्यादा ऐसे एक्सपेंड करती है और ठंडी हो जाती है। इस वजह से ये फ्यूल के जो ये आपका इग्निशन टेम्परेचर है उससे कम पर इसको ले आती है, ठीक है ना। Cooling principle, decreases temperature below ignition temperature, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस यूज करने के दो रीजन है। पहला स्मॉदरिंग, स्मॉदरिंग यानी कि वो क्या करेगी, ऑक्सीजन को डिस्प्लेस कर देगी फायर से। कूलिंग क्योंकि वो टेम्परेचर को इग्निशन टेम्परेचर के नीचे लेकर आने की कोशिश करेगी। अब इसके अंदर एक स्मार्ट अप्रोच एक और हो सकती है, मैं आपको बताता हूं, एक स्मार्ट अप्रोच यहां पर एक और हो सकती है। What is the smart approach? Smart approach क्या है सुनील भैया? एक स्मार्ट अप्रोच ये हो सकती है, बिजली बंद कर दो, हाँ है ना, switch off the supply of electricity, switch off supply of electricity. आप इलेक्ट्रिसिटी के सप्लाई को बंद कर दीजिए। अब इलेक्ट्रिसिटी के अगर आपने सप्लाई को बंद कर दिया तो बेसिकली एक तरीके से क्या हो गया, स्टारवेशन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? स्टारवेशन। भाई जिस चीज की वजह से यहां पर आग लग रही है, अगर तुमने उसी को हटा दिया, उसी के सोर्स को हटा दिया, तो बेसिकली आग बुझ जाएगी। अब मान लो बिजली की वजह से दूसरी चीजों में आग लग गई है आसपास के ऑब्जेक्ट्स में, तो वो इसकी मदद से बुझ जाएगा। समझ में आया? तो ये कंबाइंड इफेक्ट होता है। जब भी आपकी बिजली की तरफ से आग लगती है तो आपको सबसे पहला इनिशिएटिव ए और ये आपको दूसरा इनिशिएटिव बी, ये दो चीजें करनी है। पहला भाई कार्बन डाइऑक्साइड गैस को आपने छिड़का, साथ ही साथ बिजली को बंद कर दीजिए। अब बिजली को बंद करने से क्या होगा कि आपने सप्लाई जो है इलेक्ट्रिसिटी का बंद कर दिया, तो स्टारवेशन पहली चीज। अब बिजली की वजह से अगर दूसरी चीजों में आग लग गई है उनको बुझाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड गैस यहाँ पर काम करती है। तो ये डुअल अप्रोच होनी चाहिए। समझ में आया? ठीक है, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। All combustible substances are not fuels. देखिए, all combustible substances are not fuels. आपको मैं एक बात बताता हूं बहुत बढ़िया सी। फ्यूल्स बेसिकली वो सब्सटेंसेस भी होते हैं जिससे हम कुछ काम करवा सकें, ठीक है। अब इस फ्यूल की कैटेगरी में एक तो आ जाते हैं नॉर्मल फ्यूल्स और एक आ जाते हैं फॉसिल फ्यूल्स। फॉसिल फ्यूल्स जैसे कि जो फॉसिल से मिलता है, डेड रिमेन से मिलते हैं, है ना। अब हर चीज को आप बेसिकली फ्यूल कंसीडर नहीं कर सकते, ठीक है। तो हम जब फायर की बात करते हैं, फायर टेट्राहाइड्रन की बात करते हैं, तो दो चीज जल रही है उसको हम फ्यूल ही बोल रहे हैं, लेकिन हर वो चीज फ्यूल नहीं है। फ्यूल का एक मतलब यह भी होता है कि ऐसी कोई भी चीज जो जब जले इससे हम कुछ काम करवा सके, इससे हम फ्यूल कहते हैं, समझ रहे हो। अब यहां वाला जो फ्यूल है इसको यहां पे कहना चाह रहे हैं कंबस्टिबल सब्सटेंस, तो आप वो दो चीजों को लिंक कर रहे हो, समझ में आया। वो फ्यूल अलग है जिससे हम काम करवा रहे हैं। यहां पर जो फ्यूल है ये लोग क्या कहना चाह रहे हैं फ्यूल, कि कंबस्टिबल सब्सटेंस जो है that is considered as a fuel, it is a combustible substance, that means it is a fuel, ये है। बट फ्यूल का एक डेफिनेशन और है कि भाई फ्यूल वो चीज है जो कुछ काम करवा सके। जैसे हम गाड़ी के अंदर पेट्रोल डलवाते हैं, उस फ्यूल से क्या काम हो रहा है, गाड़ी चल रही है। हम हमारे घर में एलपीजी जलाते हैं, उससे क्या काम हो रहा है कि भैया हम क्या कर रहे हैं, खाना पका रहे हैं। दूसरे तरीके से भी सोचो। चलो अब देखते हैं flame एंड इट्स स्ट्रक्चर, इसके बारे में चर्चा स्टार्ट करते हैं। अब देखिए सबसे पहली चीज, कोई भी चीज का जो flame है वो ऊपर क्यों जाता है? जैसे कैंडल का जो flame है वो ऊपर की डायरेक्शन में क्यों जाता है, ऊपर की डायरेक्शन में क्यों जाता है? कैंडल का जो flame है वो ऊपर क्यों जाता है, नीचे भी जा सकता है, है ना। अब मान लो कि ये flame मैं जला रहा हूं तो ये flame ऊपर जा रहा है, है ना। ये नीचे से जलाऊंगा तब भी ऊपर जाएगा, ऊपर जलाऊंगा तब भी ऊपर जा रहा है, ऐसा क्यों? नीचे भी तो जा सकता है, ऊपर क्यों जा रहा है? तो देखिए समझना, मान लो ये तुम्हारी कैंडल है, ये मान लो तुम्हारी कैंडल है, क्या है दोस्त, ये कैंडल है, और ये कैंडल के आसपास में जो हवा है, ये हवा कौन सी है? ये हवा ठंडी हवा है जिसका तापमान अभी बढ़ा नहीं है। कौन सी एयर है? कोल्ड एयर है। अब क्या होगा कि जैसे ही हवा, अभी जैसे हवा है वो बेसिकली ठंडी है, लेकिन जैसे ही इसके कांटेक्ट में आएगी, flame के कांटेक्ट में आएगी, तो कुछ हवा गर्म हो जाएगी। क्या हो जाएगी? गर्म हो जाएगी। जैसे ये पार्टिकल्स क्या हो जाएंगे? गर्म हो जाएंगे, गर्म हो जाएंगे, गर्म हो जाएंगे, है ना।
अब ये गर्म हो जाएंगे तो ऊपर जाएंगे। अब ये ऐसा क्यों होता है, ये आपको सोचना है, मैं बताता हूं। ये Flame जैसे आपने जलाया, आसपास की हवा जो है ठंडी हवा गर्म हो गई, गर्म होके ऊपर जा रही है। ऐसा क्यों? ध्यान से देखना। हवा, इसके आसपास में हवा है, ठंडी हवा है, हवा को बेसिकली आपने क्या किया, गर्म किया, इससे गर्म होगी, गर्म होगी तो क्या बनेगी, हॉट एयर बनेगी। आसपास में हवा है, इससे हीट एनर्जी निकल रही है, हीट एनर्जी इनको मिलेगी, हवा गर्म हो जाएगी। हाँ, हवा गर्म हो जाएगी तो काइनेटिक एनर्जी पार्टिकल्स की बढ़ जाएगी, हवा के जो पार्टिकल्स है उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी। Kinetic energy of particles of air increases. मैं अगर तुम एक जगह पे बैठे हो, एक क्लास में बैठे हो और सबके नीचे आग लगा दो तो सारे के सारे पार्टिकल क्या करोगे, ऐसे ऐसे भागोगे, ओ भैया अरे भैया आग लगी, ओ भाई साहब आग लगी, आग लगी, भागने लगोगे। ये कौन सी एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी है। कौन सी एनर्जी है, काइनेटिक एनर्जी है। कौन सी एनर्जी है, ये काइनेटिक एनर्जी है। कौन सी, काइनेटिक एनर्जी। तो काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, the energy related to the motion of a substance is called kinetic energy. जब भी हम किसी चीज के मोशन से रिलेटेड बात करते हैं, जब कोई चीज मूव करती है या कोई चीज मूवमेंट में है, तो that means हम बोल रहे हैं कि यहां पर इसके पास क्या है, काइनेटिक एनर्जी है। बहुत सरल शब्दों में बता रहा हूं मैं, कक्षा नौवीं में आप इसको पढ़ेंगे भी, बट बहुत सरल शब्दों में मैं यहां पे आपको बता रहा हूं। शायद पहले पढ़ा भी होगा सेवेंथ क्लास में, बहुत सरल शब्दों में बता रहा हूं, ठीक है। तो यहां पर होगा क्या, आप ये समझना, मैंने आपको क्या बोला, मैंने आपको ये बोला कि मेरे दोस्त ये हवा है, जब भी कोई चीज जलेगी इसके आसपास की हवा गर्म होगी, गर्म होगी तो हवा के पार्टिकल्स की काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, यानी इनका मूवमेंट बढ़ेगा, तेज होगा, तेज होगा, क्या बात है। अब इस कंसेप्ट पे अभी यहां पे नहीं जाते, इसको अभी थोड़ी देर के लिए भूलो, यहां पे आओ। अब मुझे बताओ कि एक क्लास के अंदर 40 बच्चे हैं और मैं सबके नीचे अगर आग लगा दूं तो वो सारे के सारे बच्चे क्या करने भागने लगेंगे क्लास के अंदर, दौड़ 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 दौड़, और कुछ बच्चे कूद के बाहर भी चले जाएंगे। काइनेटिक एनर्जी तेज हो गई ना उनकी, अरे आग लगी, आग लगी, आग लगी, भागो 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 भागो। तो number of particles per unit volume, एक पर्टिकुलर वॉल्यूम में नंबर ऑफ पार्टिकल जो है वो घट जाएंगे। अगर ये घट जाएंगे तो इन पार्टिकल्स का कुछ मास यानी द्रव्यमान होगा, मास पर यूनिट वॉल्यूम भी क्या हो जाएगा, घट जाएगा। इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका सरल सा मतलब क्या है कि डेंसिटी घट जाएगी।
समझ रहे हो? हवा को गर्म किया, हॉट एयर बनी, काइनेटिक एनर्जी पार्टिकल्स की ज्यादा हुई, number of particles per unit volume घटे, मास पर यूनिट वॉल्यूम घटा, यानी डेंसिटी यानी घनत्व घट गया। एक क्लास के अंदर 40 बच्चे बैठे थे, मैंने आग लगा दी, पार्टिकल्स यानी जो बच्चे बहुत तेज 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 क्लास के अंदर भागने लगे, उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ गई, कुछ बच्चे क्लास छोड़कर भाग गए, तो number of students per unit volume of class घट गया, यानी क्लास की डेंसिटी घट गई, हवा की डेंसिटी घट गई। तो इससे कंक्लूजन ये आता है कि density of cold air is more than that of hot air. गर्म हवा का घनत्व कम होता है इसीलिए ऊपर जाती है, ठंडी हवा का घनत्व भारी होता है इसीलिए नीचे आती है। गर्म हवा ऊपर जाती है, ठंडी हवा नीचे आती है। गर्म हवा ऊपर जाती है, ठंडी हवा नीचे आती है। गर्म हवा ऊपर जाती है, गर्म हवा ऊपर जाती है, ऊपर जाकर ठंडी हो जाती है, घूमकर वापस आती है, आती है, गर्म हो जाती है, ऊपर जाती है, ठंडी होके नीचे आती है। तो एक तरीके से ऐसे गोला बन जाता है। इस गोले को कहते हैं कन्वेक्शन करंट। अब मेरे दोस्त, ये कन्वेक्शन करंट की वजह से तुम्हारी Flame ऊपर जाती है, समझ रहे हो? ये देखो यू, तो ये Flame का स्ट्रक्चर क्या है, ऊपर की तरफ जाता है हवा की वजह से। हवा आई, गर्म हुई, डेंसिटी कम हुई, ऊपर गई, ठंडी हुई, नीचे आई, फिर से यूँ गई, ऐसे। तो गर्म हवा ऊपर जाती है, ठंडी होकर नीचे आती है, नीचे क्यों आती है? डेंसिटी बढ़ जाती है। फिर से गर्म होकर ऊपर जाती है, फिर से नीचे आती है, गर्म होकर ऊपर जाती है, नीचे आती है, ऊपर जाती है, नीचे आती है। क्या है? कन्वेक्शन करंट। तो ये जो Flame है ऊपर की तरफ जाती है। अरे समझ में आया? मजा आया? बुद्धि में बैठ रही बातें? हाँ, कंसेप्ट देंगे अपन प्योर। देखिए क्लास का ड्यूरेशन कम है, छह क्लासेस में पढ़ाता हूं लगभग पाँच से छह में, डेढ़ डेढ़ घंटे की क्लास में, उसको कंसाइज करके दो घंटे में लेके आ रहा हूं, दो से ढाई घंटे में। कोशिश कर रहा हूं मैक्सिमम चीजें बताऊं, सब नहीं बता सकता बट मैक्सिमम बता दूँगा, ठीक है। तुम्हारा पेपर तो इजीली निकल जाएगा, कंसेप्ट से प्यार हो जाएगा, ये गारंटी है। चलो अब देखो, अब आगे आ जाओ सुनील भैया, अब ये कैंडल की Flame को उखाड़िए और हमको थोड़ा मजा दिलाइए। आपसे यहाँ पर मैं पंद्रह मिनट और चाहूँगा, ठीक है, पंद्रह मिनट और चाहूँगा। आगे वाला सेशन मुझे लगता है पांच दस मिनट और हमको आगे लेके जाना पड़ेगा, साढ़े छह बजे वाला, ठीक है। पर ठीक है, आइए फटाफट से इसको स्टार्ट करते हैं, आइए जल्दी से इसको स्टार्ट करते हैं। पहली चीज फटाफट से, तो ये जो कैंडल है इसमें जो वैक्स है ये कौन सा है, ये वैक्स कौन सा है? That is nothing but paraffin wax. ये जो मोम है पैराफिन वैक्स है, ये बेसिकली एक प्रकार का क्या है, हाइड्रोकार्बन है। हाइड्रोकार्बन का क्या मतलब होता है, किससे बना हुआ है? हाइड्रोजन से बना हुआ है, साथ ही साथ कार्बन से बना हुआ है।
कैंडल का जो वैक्स है पैराफिन वैक्स है, हाइड्रोकार्बन से बना है, यानी हाइड्रोजन और कार्बन से बना हुआ है। दूसरी चीज, कैंडल के अंदर ये जो टाट लगती है, टाट, धागे की टाट होती है, इस टाट को बोलते हैं विक। क्या बोलते हैं? विक। ये पैराफिन वैक्स है, ये जो टाट लगी हुई है इसे विक कहते हैं। विक के ऊपर वैक्स लगा होता है। क्या लगा होता है? वैक्स लगा होता है। इसके ऊपर क्या होता है? कंटेन्स वैक्स। ठीक, जैसे ही आपने माचिस की तीली लगा के जलाया, इसके अंदर जो वैक्स है सॉलिड स्टेट में है, इसमें जो वैक्स यानी मोम है, आपने जलाया, टेम्परेचर इग्निशन टेम्परेचर से ऊपर गया, आग लग जाएगी। वैक्स सॉलिड है, वैक्स आपका लिक्विड बनता है, यही वैक्स आपका फिर वेपर बनता है, और वेपर जो है इसी की वजह से क्या आती है? Flame जनरेट होती है। कोई भी चीज लपटे तब निकालती है जब वो वेपर में कन्वर्ट होती है। तो जैसे ही मैंने इस विक के ऊपर माचिस की तीली लगाई, मैंने इग्निशन टेम्परेचर को, इसको एक, इस यानी जो इसका टेम्परेचर है इस विक को, यानी जो मोम है इसको जो टेम्परेचर चाहिए, यानी इग्निशन टेम्परेचर चाहिए, वो मैंने एक्सटर्नल सोर्स ऑफ इग्निशन से दिया। किससे दिया? एक्सटर्नल सोर्स ऑफ इग्निशन से दिया। यानी ये मैंने माचिस की तीली ली और अगर मैं इसको जलाता हूं तो ये जलने लगेगी ना, जलाऊँगा तो जलने लगेगी, हाँ। तो एक्सटर्नल सोर्स ऑफ इग्निशन से मैंने वो टेम्परेचर दिया, वो जलेगी। अब इसके अंदर जो वैक्स है वो सॉलिड स्टेट में है, लिक्विड बनेगा, वेपर बनेगा और यहां पे लपटे बनेगी। अब लपटे जो बनेगी, Flame प्लस हीट निकलेगी। लाइट एनर्जी flames के फॉर्मेट में है, साथ में हीट निकलेगी। अब ये हीट क्या करेगी? मेल्ट्स सराउंडिंग वैक्स, जो आसपास का वैक्स है उसको मेल्ट करेगी। यानी इसके आसपास में जो वैक्स है इसको, इसको पिघलाने की कोशिश करेगी। समझ पा रहे हो? जी भैया। तो सबसे पहले मैंने इसको जलाया, जलाया तो इससे प्रोडक्ट साथ में हीट और लाइट एनर्जी निकले। लाइट एनर्जी Flame के फॉर्मेट में, साथ में हीट एनर्जी निकली। ये हीट क्या करेगी? आसपास की वैक्स को मेल्ट करने की कोशिश करेगी। अब क्या होगा? ये मोल्टन वैक्स क्या करेगा? ध्यान से सुनना। ये मोल्टन वैक्स क्या करेगा? ध्यान से सुनना, क्या करेगा ये मोल्टन वैक्स? क्या करेगा? Starts to rise, starts to rise in the wick.
ये जो मोल्टन वैक्स है ये ऊपर चढ़ने लगेगा। ये ऊपर क्यों चढ़ रहा है मोल्टन वैक्स? सुनील भैया कोई भी चीज गुरुत्वाकर्षण से नीचे जाती है, ये जो वैक्स पिघला ऊपर क्यों ट्रेवल करेगा? बिकॉज, बिकॉज यहां पर हो क्या रहा है, मान लेते हैं कि इसको मैं थोड़ा जूम करके बनाता हूं, तो ये मेरा अगर क्या है विक है, ऐसा है विक, विक है ये, और ये आसपास में क्या है मोल्टन वैक्स है, मोल्टन वैक्स। तो ये बेसिकली क्या है, ऊपर की डायरेक्शन में ट्रेवल करेगा, ऐसे विक पे ऊपर चढ़ने की कोशिश करेगा। क्यों? इसे हम कहते हैं कैपिलरी एक्शन। क्या बोलते हैं? कैपिलरी एक्शन बोलते हैं। ये ऊपर की तरफ क्यों चढ़ रहा है? हर चीज तो नीचे जाती है, लेकिन अगर तुमने कभी देखा है पानी दोगे ना पेड़ को तो उसकी जड़ों से पानी ऊपर की तरफ जाता है। ऐसा क्यों? इसे कहते हैं कैपिलरी एक्शन। यानी कि कोई भी फ्लूइड, यानी फ्लूइड मैं अभी मैं लिक्विड को ही लेकर चलता हूं वरना मुझे गैस की प्रॉपर्टीज में आना पड़ेगा। फ्लूइड मूव्स अगेंस्ट ग्रेविटी, यानी गुरुत्वाकर्षण के अपोजिट में चलने लगता है। गुरुत्वाकर्षण नीचे लग रहा है, ये ऊपर की तरफ जा रहा है। When it moves through thin pathways, अगर ये पतले पाथवेज से ट्रेवल करता है, ये विक जो है बिल्कुल एक पतला पाथवे है, पाथवे आप कह सकते हैं कि अगला, आ, पाइप बोल सकते हैं एटसेट्रा। तो यहां पर क्या है, बिल्कुल पतला पाथवे है। तो यहां पर क्या होता है कि जो आपका फ्लूइड या कोई भी लिक्विड है ये ऊपर की तरफ ट्रेवल करने लगता है। समझ में आया? इस विक के अंदर क्या है, वैक्स है, जलाया, वैक्स सॉलिड से लिक्विड बना, लिक्विड से वेपर बना, Flame निकली, साथ में हीट निकली, सराउंडिंग वैक्स को पिघलाया, सराउंडिंग वैक्स धीरे धीरे ऊपर चढ़ रही है। ऊपर क्यों चढ़ रही है? ऊपर इसीलिए चढ़ रही है क्योंकि कैपिलरी एक्शन हो रहा है। Fluid moves against gravity when it moves through thin pathways. पतले पाथवेज से अगर फ्लूइड जाता है तो ग्रेविटी के अपोजिट चढ़ जाता है, जैसे पानी पेड़ों के अंदर जड़ों से ऊपर की तरफ जाता है। ठीक है, अब होगा क्या, होगा क्या, ये वैक्स जो है molten wax converts to vapours of wax, further इसके साथ क्या होगा, flames प्रोड्यूस करेगा यानी लाइट एनर्जी, साथ में निकालेगा हीट एनर्जी, प्लस ये निकालेगा प्रोडक्ट्स। तो ये एक सिंपल सा प्रोसेस यहां पर चलता रहता है। ठीक है, यानी ये वैक्स मेल्ट करेगा, ये धीरे धीरे ऊपर जाएगा, फिर ये भी जाकर क्या है जलेगा, फिर नीचे से और वैक्स जाएगा और वैक्स जाएगा, ऐसे कंटिन्यूअसली एक साइक्लिक प्रोसेस चलता रहेगा। अब इसके अंदर तीसरी इंपॉर्टेंट बात जो आपको जाननी चाहिए वो क्या है, सबसे तीसरी इंपॉर्टेंट बात ये क्या है, क्या-क्या जोन्स बनती हैं यहाँ पे। तो सबसे पहला जोन बनता है zone of, zone of complete combustion, यानी जहाँ पर बहुत बढ़िया अमाउंट में ऑक्सीजन है और बढ़िया से कोई चीज जल गई, complete combustion, zone of complete combustion, outermost zone. अब देखिए ये कौन सा है, तो ये सबसे बाहर वाला जो जोन है नीले कलर का, ये वाला, ये, और यहाँ पर ये जो ट्रांसपेरेंट वाला है ये वाला, ये बेसिकली क्या है, zone of complete combustion, that is basically outermost zone है। अब यहाँ पर क्या होता है कि आपका हाइड्रोकार्बन, पैराफिन वैक्स हाइड्रोकार्बन, इसको बढ़िया अमाउंट में ऑक्सीजन मिल जाता है, तो हाइड्रोजन क्या बेसिकली बना देता है, हाइड्रोजन बनाता है वाटर वेपर, कार्बन बनाता है ऑक्सीजन के साथ कंबाइन होकर कार्बन डाइऑक्साइड, साथ में निकलती है हीट और साथ में निकलती है लाइट। हाइड्रोकार्बन मतलब हाइड्रोजन और कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलके बनाते हैं वाटर वेपर, कार्बन और ऑक्सीजन मिलके बनाते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, साथ में हीट और लाइट। हाइड्रो मतलब हाइड्रोजन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलके बनाते हैं पानी, कार्बन ऑक्सीजन मिलके बनाते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, साथ में हीट और लाइट एनर्जी निकलता है। अब यहाँ पर ये जो आउटरमोस्ट जोन है, ये पहली बात, ये दूसरी बात, नीचे से आपको क्या दिखता है, ये वाला पार्ट डाउन, ये वाला पार्ट जो है that is basically blue, plus ये एट द टॉप जो है इनविजिबल एट टॉप, इसको बोलते हैं वेल। तो नीचे तो ये दिखती है नीले कलर की, लेकिन ऊपर जाते जाते ये बिल्कुल दिखना बंद हो जाती है, इसे बोलते हैं वेल। अब यहाँ पर क्या है, बहुत बढ़िया अमाउंट में का-, अ, ऑक्सीजन आपको मिल रहा है। यहाँ पर जो भी हाइड्रोकार्बन है उसको बहुत बढ़िया अमाउंट में ऑक्सीजन मिल रहा है, बहुत बढ़िया अमाउंट में क्या मिल रहा है, ऑक्सीजन मिल रहा है। तो ये बेसिकली क्या मस्त तरीके से जल जाता है, कंप्लीट Combustion हो जाता है। सबसे बाहर वाली जोन की हम बात कर रहे हैं, आउटरमोस्ट जोन की। यहाँ पे हाइड्रोकार्बन को ऑक्सीजन मिलता है, water vapour, carbon dioxide, heat और लाइट, बढ़िया अमाउंट में चलता है सब कुछ। ये नीचे से नीली दिखती है और ऊपर जाते जाते इनविजिबल जोन बन जाती है, इसे बोलते हैं वेल। ब्लू एट बॉटम और ऊपर जाके इनविजिबल हो जाती है। तो ये पहली जोन, सबसे बाहर वाली जोन, कंप्लीट Combustion होता है, ऑक्सीजन का अमाउंट बढ़िया है। लेकिन जैसे हम अंदर जाएँगे तो अंदर अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन बहुत घटिया है, अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन अंदर है ही नहीं। यहाँ पर लैक ऑफ ऑक्सीजन है क्योंकि ऑक्सीजन अंदर आ नहीं पा रहा। तो ध्यान से देखें, दो जोन्स बनते हैं यहाँ पे। सबसे पहला, चौथा, zone of incomplete combustion, incomplete या पार्शियल Combustion.
ये कहां पे है? ये बेसिकली आपका मिडल जोन है। कौन सा जोन है? मिडल जोन, ये बीच वाला जोन है। That is basically your middle zone. अब यहां पर क्या होता है, क्योंकि यहां पर लैक ऑफ ऑक्सीजन है। क्या है बेटा? लैक ऑफ ऑक्सीजन, यानी ऑक्सीजन अंदर की तरफ नहीं आ पाता, और ये कैंडल Flame की गलती है। आप समझो ऑक्सीजन अंदर नहीं आ पा रहा है, ये कैंडल Flame जो है स्ट्रक्चर बनता है उसकी गलती है। तो अब होता क्या है कि इस केस में अगर हाइड्रोकार्बन आपके पास होगा और लैक ऑफ ऑक्सीजन अगर आपके पास होगा तो यहां पर वाटर वेपर तो बनेगा, लेकिन आपके कार्बन डाइऑक्साइड की जगह क्या बनेगा? कार्बन मोनोऑक्साइड बनेगा। डाइऑक्साइड की जगह क्या बनेगा? कार्बन मोनोऑक्साइड बनेगा, साथ में हीट और साथ में लाइट। और अगर मेरे दोस्त आप और अंदर चले गए, इवन लेस ऑक्सीजन और, और लेस ऑक्सीजन होगा इसमें, तो यहां पर हाइड्रोकार्बन जलेगा ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, लेकिन कार्बन को जलने के लिए ऑक्सीजन नहीं मिल पा रही है तो अनबर्न्ट कार्बन होगा। आप समझ रहे हो? आप जैसे ही और अंदर चले जाएंगे ऑक्सीजन का कमी होता जा रहा है, तो इसका यह मतलब है कि कार्बन नहीं जल पाएगा, लेकिन वाटर वेपर यहां पर जनरेट हो जाएगी, साथ में हीट और साथ में लाइट। ये आपको समझना पड़ेगा। तो ये है जोन ऑफ इनकम्प्लीट या partial combustion, that is basically your middle zone. और फिर सबसे अंदर, बिल्कुल अंदर घुस जाओ तो ये सबसे अंदर वाली जोन, काली जोन, ये रही, ये ये है जोन ऑफ नो Combustion. यहां तो बिल्कुल ही ऑक्सीजन नहीं है, जोन ऑफ नो Combustion, इसको लोग कहते हैं डार्क जोन। यहां Combustion होता ही नहीं है। अरे ऑक्सीजन अंदर तक पहुंच ही नहीं पा रहा है तो कहां से होगा? सबसे ज्यादा ऑक्सीजन बाहर है, जैसे जैसे अंदर जाते हैं ऑक्सीजन कम होता जा रहा है, बिल्कुल ऑक्सीजन कम हो जाएगा, zone of zero combustion, no combustion हो जाएगा। तो यहां पर क्या होता है, नो Combustion या डार्क जोन इसको हम बेसिकली कहते हैं। ये बेसिकली आपका क्या होता है, इनर मोस्ट जोन होता है, इनर मोस्ट जोन ये वाला, ठीक है। तो भैया यहां पे ये पीले कलर की Flame क्यों है? देखिए जब कंप्लीट Combustion हो रहा है, अगर आप नोट करें तो कंप्लीट Combustion में नीले कलर की Flame है, और जब इनकम्प्लीट Combustion आ रहा है तो बीच में पीले कलर की Flame है। आप समझ रहे हो, इनकम्प्लीट Combustion में पीले कलर की Flame है, इनकम्प्लीट Combustion में पीले कलर की Flame है। ये कहां से आ रही है? ये इसका जादू है अनबर्न्ट कार्बन का। अनबर्न्ट कार्बन के साथ क्या हो जाता है ना, ये अनबर्न्ट कार्बन जो है आपका, ये काफी ज्यादा हॉट हो जाता है, बिकम्स हॉट। भाई इसके आसपास के कार्बन जल जा रहा है सब कुछ, तो ये गर्म हो जाता है। एंड ग्लोज, ये ग्लो करने लगता है।
इसको बेसिकली बोलते हैं इनकैंडिसेंस। कोई भी चीज जब गर्म हो जाती है बहुत ज्यादा तो ग्लो करने लगती है, लाइट एनर्जी इमिट करती है, इसका इनकैंडिसेंस कहते हैं। तो ये जो कार्बन अंदर जल नहीं पा रहा है ऑक्सीजन की कमी की वजह से, ये काफी ज्यादा गर्म हो गया है और अब ये ग्लो करने लगता है। ये ग्लो करता है, क्या करता है, gives yellow colour to the flame, पीला कलर देता है, yellow colour to flame and leaves as soot. ये बेसिकली अनबर्न्ट कार्बन जो है ये पीला कलर दे देता है आपकी Flame को and it leaves as soot. ये क्या करता है, येलो कलर दे देता है Flame को and it leaves as soot, यानी अनबर्न्ट कार्बन। जैसे मान लीजिए आप, तो यहां पर जो भी बीच में कार्बन है जो जल नहीं पा रहा है, बहुत ज्यादा गर्म होने की वजह से ग्लो करता है, इसे बोलते हैं इनकैंडेसेंस। और ये इस Flame को पीला कलर देता है and it leaves as soot. Soot का मतलब क्या होता है, ये ऐसे यहां से निकल जाएगा, इधर से निकल जाएगा। आप हाथ लगाओ तो हाथ काला पड़ जाता है, that is soot, unburnt carbon. देखा है, अभी मैं जला के दिखा रहा हूं। ये जैसे फॉर एग्जाम्पल इसको जला रहा हूं मैं, ये मेरे पास कपूर था जिसको मैंने जलाया। अब ध्यान से देखना, ये कपूर की शीशी को अगर मैं इसके नीचे रख देता हूं, ये देखो कपूर की शीशी काली पड़ जाएगी। तो ये पीला कलर है just because of, just because of unburnt carbon, और ये अनबर्न्ट कार्बन सूट की तरह निकल जाता है। ये देखो इस Flame के ऊपर मैंने लगा दिया। अब ध्यान से देखना, अरे भाई साहब डब्बी पिघला दी इन्होंने तो। देखो बेटा डब्बी काली पड़ गई क्या, ये देखो डब्बी काली पड़ गई क्या, हाँ ये है बेसिकली सूट, अनबर्न्ट कार्बन, समझ रहे हो, ये अनबर्न्ट कार्बन सूट काले कलर का दिख रहा है, ये देखो। ठीक है बेटा, ठीक है, समझ में आया राजा बेटा, समझ में आया राजा बेटा? तो ये सारी जोन्स आपको समझ में आ गई होगी। सबसे ज्यादा टेम्परेचर कहां होना चाहिए, सबसे ज्यादा टेम्परेचर कहां पे होता है, सबसे ज्यादा टेम्परेचर होता है जोन ऑफ कंप्लीट Combustion का, हाईएस्ट टेम्परेचर होता है, हाईएस्ट टेम्परेचर। समझ में आया? इसी वजह से जो सोनार वगैरह होते हैं ना, वो इस आउटर मोस्ट जोन का इस्तेमाल करते हैं चीजों को पिघलाने के लिए। ठीक है, चलो अब आ जाओ, types of flame on the basis of amount of light produced. Last second topic है, जल्दी से खत्म करते हैं। कौन कौन सी टाइप्स की Flame होती है on the basis of amount of light produced? तो देखिए दो प्रकार की Flame होती है हमारे पास, दो प्रकार की Flame है हमारे पास, एक जो इनकम्प्लीट Combustion से निकलती है और एक जो कंप्लीट Combustion से निकलती है। कंप्लीट Combustion से कौन सी Flame निकल रही थी कैंडल में? नीले कलर की Flame. और इनकम्प्लीट Combustion से कौन सी निकल रही थी? पीले कलर की Flame. याद आ रहा है? इस अग, इस मोमबत्ती में ये वाली कंप्लीट Combustion से नीले कलर की Flame और इनकम्प्लीट Combustion से पीले कलर की Flame. तो ये कैसी होती है? ये होती है बेसिकली येलो, ठीक है, ये होती है बेसिकली येलो, और ये होती है कैसी? नीली। ये होती है लुमिनस और ये होती है नॉन लुमिनस। अब लुमिनस और नॉन लुमिनस का क्या मतलब है, आइए फटाफट से बताएँ, आपकी अगली क्लास भी है। लुमिनस का मतलब होता है सुनील भैया, जो बहुत ज्यादा अमाउंट में लाइट निकाले वो लुमिनस, जो बहुत कम अमाउंट में लाइट निकाले उसे बोलते हैं नॉन लुमिनस। मम्मी को बोलना किचन में जाना, पूरे किचन में अंधेरा करना, मम्मी को बोलना मम्मी गैस को जलाइए, तो चूल्हे पे गैस जलेगी, फिर आप किचन में देखना कितना रोशनी हुआ, फिर उसको बुझाना, फिर मोमबत्ती जलाना और फिर देखना कितना रोशनी हुआ। तो नीले Flame से रोशनी कम होता है, पीले Flame से रोशनी ज्यादा होता है। तो लुमिनस Flame जिससे बहुत लाइट निकले, नॉन लुमिनस जिससे बहुत कम लाइट निकले। तो दोस्त ये लुमिनस है, बहुत ज्यादा अमाउंट ऑफ लाइट निकालता है, ये बहुत कम अमाउंट ऑफ लाइट निकालता है। ये बेसिकली किसकी वजह से निकलती है? येलो कलर की flame hot unburnt carbon particles की वजह से निकलती है। लेकिन यहां पर कोई भी अनबर्न्ट कार्बन पार्टिकल नहीं होता है, क्योंकि ऑक्सीजन बहुत अच्छी मात्रा में है, तो सब कुछ जल जाता है और कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड बना लेता है। समझे राजा बेटा? जी भैया, छोटा छोटा टॉपिक है बेटा। अब चलते हैं, पंद्रह मिनट और है, सर की क्लास चालू होने वाली है। एक बार आए भैया लिख दें, लास्ट सेकंड टॉपिक पे हैं हम लोग, फटाफट खत्म करेंगे। आए भैया, आए भैया लिख दो जल्दी, आए भैया, आए भैया, आए भैया, आए भैया। कैलोरीफिक वैल्यू पे जा रहे हैं भाई, अब अगला साल वही है हमारा। ये समझ गए, समझ गया ना भाई, समझ गए। आए भैया लगा देंगे। वुड और क्या बोला, वुड और चलो आप देखो, एक भाई कुछ वुड से रिलेटेड लिख रहा था, मैसेज ही मिस हो गया। वुड कहां गया? एक वुड से रिलेटेड सवाल अच्छा लग रहा था। Calorific value of a fuel. अब एक तरीके से ये फ्यूल की एफिशिएंसी को बताता है, फ्यूल एफिशिएंसी। जैसे मेरे दोस्त तुम्हारी एफिशिएंसी निकाली जाए तो ये क्या मतलब हुआ?
फ्यूल की एफिशिएंसी मापते हैं कैलोरीफिक वैल्यू में। जैसे मैं तुम्हारी एफिशिएंसी नापूं कि 9 घंटे में तुमने कितना काम किया और 9 घंटे में दूसरे बच्चे ने कितना काम किया और 9 घंटे में तीसरे बच्चे ने कितना काम किया। तो जिसने ज्यादा काम किया ज्यादा एफिशिएंट, जिसने कम काम किया कम एफिशिएंट, जिसने सबसे कम किया सबसे कम एफिशिएंट। उसी प्रकार से आता है calorific value of a fuel. यह फ्यूल की एफिशिएंसी मापने का तरीका है कि भैया ये बहुत तगड़ा फ्यूल है, ये थोड़ा कम तगड़ा फ्यूल है। कैसे? कैलोरीफिक वैल्यू का मतलब है amount of heat energy released on burning 1 kilogram of fuel. मान लीजिए कि मैं किसी चीज में 1 किलोग्राम, मान लीजिए मैंने काउडंग जलाया, गाय का गोबर, और 1 किलोग्राम पेट्रोल जलाया, कौन ज्यादा हीट निकालेगा 1 किलोग्राम में? अब जो ज्यादा हीट निकालेगा वो ज्यादा काम कर जाएगा, जो ज्यादा हीट निकालेगा ज्यादा काम कर लेगा या ज्यादा तेज काम कर लेगा। मान लीजिए मुझे खाना पकाना है, अब मैं लकड़ी जला के खाना पका रहा हूं और मैं एलपीजी जला के खाना पका रहा हूं। लकड़ी जलाएंगे जब तो खाना पकाने में ज्यादा समय लगेगा, एलपीजी जलाएंगे जब कम समय लगेगा। क्योंकि, क्योंकि कैलोरीफिक वैल्यू क्या है, कैलोरीफिक वैल्यू उसका क्या है, कैलोरीफिक वैल्यू उसका हमारा क्या है, ज्यादा है। आइए दिखाते हैं आपको कैलोरीफिक वैल्यू। आइए, तो कितना अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी निकलेगा जब हम 1 किलोग्राम फ्यूल को जलाएंगे, इसे हम हीट ऑफ Combustion भी कहते हैं। कैलोरीफिक वैल्यू यानी भाई मेरे 1 किलोग्राम के फ्यूल को मैंने जलाया, तुमने कितना अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी निकाला, ये तुम्हारा क्या है, फ्यूल का एफिशिएंसी मापने का तरीका है, जिसे हम बोलते हैं calorific value of a fuel. इसे हम ये भी बोलते हैं हीट ऑफ Combustion. ठीक है, अब यहां पर हीट एनर्जी या कोई भी एनर्जी है तो उसकी यूनिट क्या हो जाती है हमारे पास, एनर्जी की जो यूनिट हो जाती है वो हो जाती है जूल। इसका ये जे छोटा होगा और ये वाला जो जे होता है कैपिटल होता है, सिंबल वाला। किलो जूल का मतलब क्या है, जैसे आपने लिखा है किलो जूल, तो 1 किलो इसका ये मतलब है कि 10 की पावर 3, यानी 10 की पावर 3 है ये, समझ में आ गया, ये मतलब है, है ना। तो भैया अगर मैं 1 किलोग्राम फ्यूल को जलाता हूं तो कितना किलो जूल का हीट एनर्जी निकलेगा? 1 किलोग्राम अगर मैंने काउडंग जलाया तो बेसिकली 6000 से 8000 किलो जूल, 6000 से 8000 किलो जूल पर किलोग्राम, यानी हर 1 किलोग्राम पे इतना किलो जूल हीट एनर्जी निकलेगा। लकड़ी को जलाएंगे तो 17000 से 22000 किलो जूल पर किलोग्राम।
जब आप एक किलोग्राम को जलाएँगे तो इतना अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी निकलेगा। ऐसे कोयले को जलाएँगे तो इसमें भी रेंज है, ये डिपेंड करता है इसकी क्वालिटी पे, डिपेंड्स ऑन द क्वालिटी। ये रेंज इसीलिए आ रही है कि इसकी क्वालिटी क्या है, क्वालिटी की वजह से क्या है, रेंज है। रेंज क्यों है? Because of the quality. Range, range क्यों है? Range is because of quality. Petrol पैंतालीस हजार किलो जूल पर किलोग्राम निकालेगा, केरोसिन पैंतालीस हजार किलो जूल पर किलोग्राम, डीजल पैंतालीस हजार किलो जूल पर किलोग्राम, मीथेन पचास हजार किलो जूल पर किलोग्राम, सीएनजी पचास हजार किलो जूल पर किलोग्राम, एलपीजी पचपन हजार किलो जूल पर किलोग्राम। तो इसीलिए कह रहा हूं लकड़ी से जलाओगे और इसको जलाओगे तो खाना जल्दी एलपीजी पे पकेगा, ज्यादा अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी निकालेगा, जल्दी पक जाएगा खाना। बायोगैस पैंतीस से चालीस हजार और हाइड्रोजन डेढ़ लाख किलो जूल पर किलोग्राम। तो सबसे ज्यादा जो स्पेसिफिक आपका कैलोरीफिक वैल्यू है वो है हाइड्रोजन का। ठीक है जी भैया, क्लियर है बात। वुड और कोल से किस टाइप का Combustion? देखिए लकड़ी आपका सबसे पहला लाइट एनर्जी के बेसिस पे बर्निंग शो करता है, कोयला स्मोल्डरिंग शो करता है। ठीक है, समझ में आ गई मेरी बात। अब लकड़ी में सुनील भैया पीले कलर का Flame निकल रहा है, पीले कलर का, यानी इनकम्प्लीट Combustion हो रहा होगा। आउटरमोस्ट जोन में कंप्लीट Combustion, इनर जोन में आपका इनकम्प्लीट Combustion या पार्शियल Combustion, जिस वजह से पीला कलर आता है। धुआँ भी निकलता है ना, स्मोक निकलता है, सूट, अनबर्न्ट कार्बन पार्टिकल निकलते हैं ना। चलो लेट्स प्रैक्टिस। अब दो सवाल और करेंगे, गेम ओवर। जल्दी से बताएँगे फटाफट। In villages people use wood as fuel because it is considered as an ideal fuel of its easy availability and low cost, it is environment friendly, it catches fire easily. अच्छा पहले मैं आपको यह बता दूँ आइडियल फ्यूल क्या होता है। अच्छा पहले पोल चाहिए क्या? पहले पोल चाहिए तुमको, आता है, खूब तेज हो यार तुम। चलो पहले पोल ले लो, वरना पहले हम सोचे आइडियल फ्यूल बता दे तुमको। देखो बेटा कम समय में ज्यादा कंटेंट देने की कोशिश कर रहा हूं, दो घंटा दस मिनट में जितना कंटेंट जल्दी जल्दी दे पा रहा हूं उतना देने की कोशिश कर रहा हूं। आपका एग्जाम जो है वो भी निपट जाएगा और आपके कंसेप्ट भी हो जाएँगे। मैक्सिमम चीजें देने की कोशिश कर रहा हूं। ठीक है बेटा, ठीक है मेरे प्यारे भाई बहन, समझ में आ गई बात। तो चलिए 94% बच्चों ने सही किया। Singh Vivek, Neeta, Dheeraj, Bablu, Vinay, K pop, Nazia, extreme gamers, Pravi and Saqib. ठीक है, बहुत बढ़िया। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर हमारे पास क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हमारे पास हो जाएगा ये। सबसे पहला, कुछ बच्चे बोलेंगे आइडियल फ्यूल क्या होता है। आइडियल फ्यूल कुछ होता ही नहीं है, पर फिर भी समझ लेते हैं क्या होता होगा। आइडियल का मतलब क्या होता है?
कि एकदम परफेक्ट। अब एकदम परफेक्ट तो कौन है? एकदम परफेक्ट कौन है? भगवान। A fuel that has the following properties is called an ideal fuel. यानी ये कह रहा है कि जो बिलो प्रॉपर्टीज मैं लिस्ट डाउन कर रहा हूं ये आइडियल फ्यूल है। आइडियल मतलब कि एकदम परफेक्ट, खतरनाक। आइडियल कुछ होता ही नहीं है। तो ये कह रहा है कि ऐसा फ्यूल जो सबसे ज्यादा आपका इकोनॉमिकल हो, चीप हो, या आप कह सकते हैं अफोर्डेबल हो, समझ रहे हो? यानी एक तो सस्ता हो, सस्ता होने के साथ साथ आसानी से अवेलेबल हो, हाई कैलोरीफिक वैल्यू हो और एनवायरमेंट फ्रेंडली हो। मतलब एक तो सस्ता हो, आसानी से अवेलेबल हो। अब जो चीज आसानी से अवेलेबल होती है, है ना, मतलब जो इजीली अवेलेबल है, हो सकता है कि वो इकोनॉमिकल एंड चीप हो, लेकिन जरूरी थोड़ी है कि उसकी कैलोरीफिक वैल्यू फिर हाई हो। अगर उसकी हाई कैलोरीफिक वैल्यू है तो उसकी डिमांड क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, और उसका प्राइस क्या हो जाएगा, घट जाए। डिमांड क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, तो प्राइस क्या होना चाहिए भाई, लोगों में डिमांड बढ़ रही है तो प्राइस बढ़ना चाहिए ना, समझ रहे हो? इट इज इकोनॉमिकल, चीप और अफोर्डेबल। कि ऐसा फ्यूल जो सस्ता हो, आसानी से अवेलेबल हो, आसानी से अवेलेबल है तो सस्ता होगा, ठीक है। हाई कैलोरीफिक वैल्यू होगी तो सस्ता नहीं होगा दोस्त, तब तो महंगा होगा, ठीक है ना। अब लकड़ी और पेट्रोल कंपेयर करें तो कौन महंगा है? पेट्रोल महंगा है। एनवायरमेंट फ्रेंडली भी हो, ठीक है। तो अगर ये सारी चीजें होंगी, ये दोनों चीजें होंगी, तो बेसिकली ये रेट जो है ऊपर चला जाएगा, ठीक। चलिए बहुत बढ़िया। तो ये हुआ आइडियल फ्यूल। तो क्या लकड़ी आइडियल फ्यूल है? अरे नहीं है लकड़ी आइडियल फ्यूल। लकड़ी को लोग इसीलिए यूज करते हैं क्योंकि वो आसानी से अवेलेबल है और उसका लो कॉस्ट है। पर लकड़ी क्या करती है? Undesirable, undesirable substances, undesirable substances जैसे कि अनडिजायरेबल सब्सटेंसेस जैसे कि पॉल्यूटेंट्स को रिलीज करती है। तो ऐसा नहीं है कि लकड़ी ये रिलीज नहीं करती, लकड़ी अनवांटेड सब्सटेंसेस रिलीज करती है, जिससे क्या होता है, एयर पॉल्यूशन होता है। तो कोई भी ऐसा फ्यूल है वो आइडियल फ्यूल कभी भी नहीं बन सकता, वो एक अच्छा फ्यूल बन सकता है। It can not become ideal. Ideal मतलब हर चीज में परफेक्ट, आसानी से अवेलेबल है, है ना, सस्ता है, हाई कैलोरीफिक वैल्यू है, कोई अनवांटेड सब्सटेंस यानी पॉल्यूटेंट रिलीज नहीं कर रहा, ऐसा पॉसिबल नहीं है। चलो अब देखो आगे चलते हैं। फटाफट इस स्टेटमेंट का मुझे आंसर बताइए। Choose the incorrect statement from the following. A good fuel is one which, बस इसके बाद एक सवाल और, class over. A good fuel is one which, which हाँ बेटा बस एक मिनट में छोड़ रहा हूं मैं अभी, मुझे भी पता है आपकी क्लास है, इसीलिए आपने देखा मेरी भी स्पीड थोड़ी बढ़ गई है, माफी चाहूंगा। अगली क्लास को और कंसाइज करने की कोशिश करेंगे। आलोक सर का क्लास है, मैं बस अब दो मिनट में आपको छोड़ूंगा, है ना, पर आप नाश्ता साथ साथ करते रहो, ठीक है, नाश्ता साथ साथ करते रहो। A good fuel is one which is readily available, produces large amount of heat, leaves behind undesirable substances, burn in air at a moderate rate. क्या है इनकरेक्ट स्टेटमेंट? तो भाई मैं क्यों चाहूंगा कि वो बहुत सारे अनडिजायरेबल सब्सटेंसेस छोड़ के जाए, है ना। सौम्या, सोनी, आकृति, अनीता, विनय, अर्पिता, बबलू, मिश्रा, स्क्राफ्ट, सार्थक एंड वृद्धि। अब देखो मेरे हिसाब से एक अच्छा फ्यूल, एक अच्छा फ्यूल क्या होगा? जो आसानी से अवेलेबल हो, बहुत बढ़िया, लार्ज अमाउंट ऑफ हीट निकाले, मतलब हाई कैलोरीफिक वैल्यू। हाँ मैं तो चाहूंगा ना ऐसा ही हो भाई, हाई कैलोरीफिक वैल्यू होगी तो काम हमारा जल्दी हो जाएगा। तीसरा, leaves behind many undesirable substances. अरे मैं ऐसा क्यों चाहूंगा, एनवायरमेंट को बर्बाद करना कोई क्यों चाहेगा? Burns in air at a moderate rate, ठीक है ये भी मैं चाहता हूं, तो ये वाला नहीं चाहूंगा, इनकरेक्ट, गलत। लास्ट सवाल, which among the following products are not released on the burning of fuels? यानी फ्यूल्स को जलाने पर इनमें से कौन सी चीज नहीं निकलती है? ठीक है, क्या सुनील भैया फ्यूल्स जो है कंबस्टिबल सब्सटेंसेस है? हाँ फ्यूल्स कंबस्टिबल सब्सटेंसेस होते हैं, पर क्या सारे combustible substances as fuel use किए जाते हैं क्या? नहीं। सारों को कैसे यूज करोगे? अब आपका स्ट्रॉ कंबस्टिबल है, आपको इसको फ्यूल की तरह यूज करोगे क्या? नहीं। फ्यूल का स्पेसिफिकली मतलब क्या होता है? ऐसी कोई भी चीज जिसको हम किसी काम कराने के लिए इस्तेमाल कर सके उसे फ्यूल कहते हैं। समझ रहे हो? अब मैं स्ट्रॉ को जलाता हूं तो उससे मैं क्या काम करा सकता हूं? मेरा एनवायरमेंट और खराब होगा, समझ रहे हो? तो वो कंबस्टिबल है लेकिन वो फ्यूल नहीं है। चलिए बिल्कुल लास्ट सवाल, अब एंड करेंगे सेशन को। मतलब
एग्जैक्ट हो गया साढ़े छः मिनट बात करेंगे ब्रेक ब्रेक।
ठीक है, तो बस लास्ट सवाल है हमारे पास, इसके बाद आपकी जो अगली क्लास है थोड़ा सा आगे शिफ्ट हो जाएगी, ठीक है ना, पंद्रह मिनट आगे हम कर देते हैं, पंद्रह मिनट, ठीक है ना। सिक्स फोर्टी फाइव से हम उस क्लास को स्टार्ट करेंगे। माफी चाहेंगे दोस्तों आपसे, आप पंद्रह मिनट का एक ब्रेक ले लीजिएगा, फिर आलोक सर यहाँ आ गए, आलोक सर आपकी क्लास को लेंगे, ठीक है, समझ गए, बहुत बढ़िया। तो देखिए जयपाल, अनीता, वृद्धि, सक्षम, स्पोर्ट, स्क्वाडन्स, रुचि, मनोज, दिव्यांश, आयुष एंड रितु। बहुत बढ़िया दोस्तों, अब ध्यान से आप इस चीज को समझना।
अब आप जब फ्यूल्स को जलाते हैं तो इसमें से कौन सी चीज नहीं निकलती? क्या अनबर्न्ट कार्बन निकलता है क्या? अनबर्न्ट कार्बन यानी ऐसा कार्बन जो नहीं जला, बिल्कुल निकलता है दोस्त। और अनबर्न्ट कार्बन से प्रॉब्लम क्या है? आपको अस्थमा यानी एज्मा बोलते हैं इसको, एज्मा हो सकता है, कॉजेस एज्मा। कार्बन मोनोऑक्साइड ये भी प्रोड्यूस होता है, है ना। अनबर्न्ट कार्बन और कार्बन मोनोऑक्साइड कब प्रोड्यूस होते हैं? जब आपका बेसिकली फ्यूल का क्या होता है, इनकम्प्लीट या पार्शियल Combustion होता है। पढ़ाया था मैंने, इनकम्प्लीट या पार्शियल Combustion ऑफ फ्यूल। ठीक है राजा बेटा, इनकम्प्लीट या फिर पार्शियल Combustion ऑफ फ्यूल होता है तो ये रिलीज होते हैं। अब यहां पर कार्बन मोनोऑक्साइड क्या है? It is basically a poisonous gas. ये मैं आपको pollution of air and water में बताऊंगा कि ये पॉइजनस क्यों है, जहरीली गैस है। तो जब इनकम्प्लीट Combustion होता है कार्बन का तो कार्बन मोनोऑक्साइड निकलता है, और अगर कम ऑक्सीजन होगा तो अनबर्न्ट कार्बन निकलता है। जब बेसिकली अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन कम होता है तो कार्बन मोनोऑक्साइड निकलता है डाइऑक्साइड की जगह, और कम होगा तो अनबर्न्ट कार्बन निकलेगा। समझ पा रहे हैं जी भैया। Oxides of nitrogen, sulphur and carbon, यानी ये कहना चाह रहा है कि नाइट्रोजन का डाइऑक्साइड है ना, नाइट्रोजन का dioxide, sulphur dioxide, sulphur trioxide, carbon dioxide. आप फ्यूल को जलाओगे तो नहीं निकलते, बिल्कुल निकलते हैं। पेट्रोल जलाओ, डीजल जलाओ, आप लकड़ी जलाओ, इनमें से निकलते हैं, हंड्रेड परसेंट निकलते हैं। और इनसे क्या होता है ये भी बताएंगे। Pollution of air and water में अम्ल वर्षा, एसिड रेन होती है। ये इस चैप्टर का टॉपिक नहीं है, pollution of air and water का है, बट हल्का हल्का एक इंट्रोडक्शन दे रहा हूं। अनबर्न्ड कार्बन से एजमा हो जाता है, रेस्पिरेटरी डिजीज। कार्बन मोनोऑक्साइड जहरीली गैस है, ये मेरे दोस्त एसिड रेन करते हैं, कहीं ना कहीं आपके एनवायरनमेंट में दिक्कत क्रिएट कर रहे हैं, आपके लिए दिक्कत क्रिएट कर रहे हैं, इसीलिए पॉल्यूटेंट है। लास्ट, ओजोन गैस, ये रिलीज नहीं होती है। ठीक है, समझ में आया? बहुत बढ़िया। चलो अब प्रयोगशाला वाला पार्ट जो हमारा है that is already being done. तो बस थैंक यू बालको, क्लास में आप आए। बेटा मेरी पूरी कोशिश रही कि मैं आपको मैक्सिमम चीजें मिनिमम टाइम में बेहतरीन तरीके से दे पाऊं, एंड आई होप आपने एंजॉय किया है, क्योंकि पूरा कंटेंट प्यारे तरीके से डिटेल्ड वे में आपको दिया गया है। आई होप आपने सेशन को एंजॉय किया है, आपको एक्सपेरिमेंट्स पसंद आए हैं। अब आप अपने ncert के सवाल या दूसरे सवाल लगाना, और मैं चाहता हूं कि सवाल आप पूछो, सवाल पूछो, क्वेश्चंस पूछो, that is very very important. ठीक है, सवाल पूछना दोस्तों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं हमेशा बच्चों को मोटिवेट करता हूं, सवाल पूछिए। मैंने आज की क्लास में आपको सवाल दिया है, फॉरेस्ट फायर स्पॉन्टेनियस किताब बोलती है, लेकिन है कि नहीं है ये आपको सोचना है।
क्योंकि सूरज की जो धूप है वो तो मिल रही है ना, इग्निशन सोर्स तो मिल गया। थिंक अबाउट इट। हाँ, मैनमेड सोर्स भी हो सकता है। हम कैंप फायर या बॉन फायर लगाते हैं, हम चले जाएं और छोड़ जाएं, उसको बुझाए ना, उससे आग लग गई। तो फिर मेरे दिमाग में ये आता है कि जब इसका इग्निशन सोर्स हो सकता है तो आप उसको स्पॉन्टेनियस में मत रखो, थोड़ा सोचो, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं अब अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, stay healthy, stay awesome and always say जय जय फिजिक्स वाला, जय हिंद, जय।